Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. तो आज मैं जो चालू करने वाला हूँ कैलकुलस का लेक्चर नंबर फोर, बट ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अब मैं लिमिट पे आ गया। अब मैं लिमिट के बारे में डिस्कस करूंगा कि आ, लिमिट को हम कैसे डील करते हैं। देखने से बड़ा आसान सा टॉपिक लगता है कि सर लिमिट ही तो है, पुट करना ही तो है सर जिस वैल्यू पे, लेकिन लिमिट के केस में हमेशा एक स्मार्ट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कब मिस्टेक होगी आपको पता नहीं चलेगा, कब आप वैल्यूज़ को गलत कैलकुलेट करोगे पता नहीं चलेगा। तो मैं एकदम जीरो से स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि नॉर्मली जब हम लिमिट पढ़ते हैं तो हम कुछ रूल थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं और एल हॉस्पिटल रूल सीखने की कोशिश करते हैं और पुट करने की कोशिश करते हैं और कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और फिर लगता है कि ठीक है, लेकिन मेरे को लगता है कि उसमें फिर मज़ा नहीं है जब तक कि आपको उसका बेसिक सेंस ना हो, बेसिक कंसेप्ट क्लियर ना हो, लिमिट के बारे में एक अच्छा आइडिया ना हो। तो मैं आपको एक अच्छा आइडिया दूंगा और फिर तो हम जो क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो करते ही रहेंगे। तो अभी ध्यान से देखिएगा कि जो बेसिक कंसेप्ट है लिमिट का वो आपको पता होना चाहिए। तो मैं एकदम जीरो से स्टार्ट करूंगा कि लिमिट क्या होता है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, मिस मत कीजिएगा, अच्छा वीडियो है ये, अच्छा कंटेंट बनने जा रहा है, ठीक है। तो मैं do you know the concept of limits करके लिखा हुआ है। तो हमारा लेक्चर नंबर थर्टी है ओवरऑल इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का, और कैलकुलस का लेक्चर नंबर फोर है ये, कैलकुलस का लेक्चर नंबर फोर और ओवरऑल लेक्चर नंबर थर्टी, ठीक है। तो लेक्चर थर्टी तो लिखा है, कैलकुलस लेक्चर फोर नहीं लिखा है। अब देखो बेसिक कंसेप्ट ऑफ लिमिट की अगर मैं बात करूं तो लिमिट लिखा हुआ आपके पास कि limit of a function is a value of that function, the input of the function gets closer और अप्रोचेस सम नंबर्स। तो हम किसी जो जो फंक्शन होता है आपके पास, जब हम किसी लिमिट की बात करते हैं तो फंक्शंस की value approaches to particular value होता है। अभी ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो बेसिक डेफिनेशन लिखा था। limits कहाँ पे यूज करते हैं, तो डिफाइन कंटिन्यूटी, इंटीग्रल्स, डेरिवेटिव, सबको डिफाइन करने के लिए हम लिमिट को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये limits को हम कहाँ यूज करते हैं वो बात हो गई। तो जब हम पूरा पढ़ते रहेंगे तो हम कंटिन्यूटी, कंसेप्ट ऑफ कंटिन्यूटी पढ़ेंगे, इंटीग्रल पढ़ेंगे, डेरिवेटिव पढ़ेंगे। Limit describe how a function behave behaves near a point instead of that point. मतलब किसी पॉइंट के नियरर में एक लिमिट ये डिस्क्राइब करती है कि फंक्शन कैसे बिहेव कर रहा है। तो अगर आपको सच में लिमिट की बात करना है तो यही पॉइंट है आपके पास कि उस पॉइंट पे नहीं, उसके नियर। तो ये लिखा है कि जो फंक्शन बिहेव करता है behaves near a point instead of a point. उस पॉइंट पे बात नहीं कर रहे हैं, उस पॉइंट के नियर पे बात करते हैं कि जिस पॉइंट पे हम लिमिट की बात कर रहे हैं उसके नियर एक फंक्शन का बिहेवियर कैसे होता है। जब हम थ्योरेटिकल बात करते हैं तब उस तरीके से क्लियर नहीं होता कि एक्चुअली हम बोलना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। तो हम इसी पे फोकस करेंगे थर्ड वाले पॉइंट पे। फोर्थ लिखा है आपके पास कि Archimedes invented the concept of limits in order to calculate the volume of sphere and curve objects. ये आपके पास साइंटिस्ट का नाम है जो लिमिट का कंसेप्ट इन्वेंट किया था, कंसेप्ट ऑफ लिमिट के बारे में जो इन्वेंट किया था। ऐसा कोई पूछता तो है नहीं जैसा आप जानते हो। तो ऐसा करके पॉइंट्स हम स्टार्ट किए कि यार लिमिट के बारे में। लेकिन अगर मैं बात करूँ तो सेकंड और third is very very important. Fourth तो ठीक है कि साइंटिस्ट का नाम किसको याद रहता है।
और फर्स्ट में तो ऐसे लिखा है कि हम अप्रोचेस टू एक पर्टिकुलर वैल्यू लिखा, but second and third are very important कि एक फंक्शन क्या डिस्क्राइब करता है, लिमिट क्या डिस्क्राइब करता है, कि एक फंक्शन कैसे बिहेव करता है उस पॉइंट के नियर में। ठीक है, अब देखिएगा बड़ा इंटरेस्टिंग बात करने जा रहा हूं। जैसे मैं बोलूं कि एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, अब एफ ऑफ एक्स है आपके पास और एक्स इक्वल टू टू पे मेरे को बात करना है, एक्स इक्वल टू टू पे मेरे को बात करना है कि क्या होने वाला है। तो एक फंक्शन दिख रहा होगा आपके पास। अब सोचो मेरे को अगर बात करना है कि टू के आपके पास टू पे वैल्यू क्या होगी, तो मेरे को लिमिट कैसे लिखना चाहिए, लिमिट एक्स एक्सिस में एक्स टेंड्स टू टू और एफ ऑफ एक्स, ये limit x tends to two और एफ ऑफ एक्स है। जब ऐसा बोला जाता है आपके पास तो बहुत इजीली हम बोल देते हैं कि सर इसका ये मतलब हुआ कि सर एफ ऑफ टू की वैल्यू क्या होगी, ये बोल देते हैं, ऐसे हम लिखते हैं। इसलिए लोग सोचते हैं कि limit is very very simple topic, sir x tends to two है तो सर टू पे वैल्यू आपके पास उस फंक्शन की वैल्यू कितनी होगी। ऐसा सच सही नहीं है। हाँ, आंसर आपका आ जाता है सही, लेकिन आंसर 90% आता है जब जब कोई चाहे कि आंसर ना आए और आंसर सही तरीके से आप अंडरस्टैंड ना कर पाओ तो चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग होगी। तो इसलिए सुनिएगा। तो मैं बोल रहा हूं कि हम जानते क्या है, सबसे पहले बात तो हम जानते क्या है, हम जानते हैं कि सर अगर x इक्वल टू टू पे मेरे को इस फंक्शन की वैल्यू x टेंड्स टू टू है, तो सर ये जो टेंड्स टू लिखा रहता है कि आपके पास x टेंड्स टू टू और सर x टेंड्स टू टू है तो हम तो सर टू पुट कर दिए सर, लिख दिए हम लोग, दिख रहा होगा आपके पास। तो एक फंक्शन दिख रहा है आपके पास और हम क्या कर रहे हैं, x की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ते जा रही है टू के नियर है, ये दिख रहा है आपके पास, ये टू के नियर है, ये वैल्यू बढ़ते जा रही है आपके पास, दिख रहा है फंक्शंस की वैल्यू। और इधर से अगर मैं इस साइड से अगर मैं आ रहा हूँ तो टू के नियर है। जब मैं किसी फंक्शंस के इस साइड में अप्रोच करता हूँ तो x इक्वल टू टू के लेफ्ट वाला जो है, ये लेफ्ट वाला जो पॉइंट है, इसको हम बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, और जो राइट हैंड साइड से आपके पास हम आ रहे हैं इसको हम बोलते हैं राइट हैंड लिमिट। अब क्वेश्चन ये है कि सर ये तो इतना प्यार से लिख दी हो सर एफ ऑफ एक्स की वैल्यू x इक्वल टू टू पे, वैसे तो x टेंड्स टू टू है, तो अभी क्वेश्चन ये बार बनता है कि सर x इक्वल टू टू और x टेंड्स टू टू में क्या डिफरेंस है। तो अभी तो हम लिख दिया सर कोई डिफरेंस नहीं है सर, डिफरेंस होता है, अभी नहीं दिख रहा क्योंकि जस्ट स्टार्ट किया हूं क्लास। अच्छा, ये लेफ्ट हैंड लिमिट लिखा है, left hand limit L H L, और ये लिखा है राइट हैंड लिमिट। अब ध्यान रखिएगा लेफ्ट हैंड लिमिट का क्या मतलब होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब होता है कि ये टू x इक्वल टू टू पे आपके पास हमको वैल्यू की बात करना था। लेफ्ट हैंड लिमिट की अगर मैं बात करूं कि सर लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होना चाहिए, तो लेफ्ट हैंड लिमिट होना चाहिए, अगर मैं बोलूं कि इसकी वैल्यू क्या होना चाहिए तो ये होना चाहिए f of two minus two के जस्ट पहले की बात, टू के जस्ट पहले वन पॉइंट नाइन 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 बोल सकते हो आप, फंक्शन की वैल्यू वन पॉइंट नाइन नाइन। अगर मैं बोलूं कि सर ये इसका ये मतलब लिख लूं क्या कि वन पॉइंट नाइन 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 ऐसा लिख लूं क्या, हाँ ये टू टू अप्रोचेस है, अप्रोच टू टू, इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, टू के जस्ट पहले की बात। अच्छा, राइट हैंड लिमिट क्या होगा सर? टू के जस्ट बाद, मतलब टू प्लस। तो सर क्या मैं लिख लूँ टू के जस्ट बाद? हाँ टू के जस्ट बाद लिख लो two point zero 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 one. इसके लिए वरी ना करें कि कितने जीरो, मतलब टू ही है, two point zero zero one मतलब टू ही होता है। अच्छा लेफ्ट हैंड लिमिट में बोला टू के जस्ट पहले की वैल्यू, राइट हैंड लिमिट बोला that means to के जस्ट बाद की वैल्यू। अब आप बोलोगे कि सर टू पे वैल्यू कितनी, सपोज करो इस फंक्शन की वैल्यू देखा जाए तो बोले सर टू पे तो सर फोर वैल्यू है, ये फंक्शंस की वैल्यू अगर देखा जाए तो सर टू पे तो फोर वैल्यू है। तो अगर इसकी वैल्यू टू पे फोर वैल्यू है, ध्यान समझना और अच्छे से सोचना भी, मैं जो जो बताते जा रहा हूँ कि सर टू पे तो मेरे को फंक्शन की वैल्यू दिख रही है सर कितना, एफ ऑफ टू की वैल्यू दिख रहा है सर फोर। अब मेरे को बताओ यार टू माइनस पे कितना होगा, टू के जस्ट पहले कितना था सर, टू के जस्ट पहले क्या होगा सर, फोर के नियर, ये फोर है, फोर के नियर फोर ही होता है। अब फोर के नियर किसी को लिखना है कि सर मेरे को अगर थ्री पॉइंट नाइन नाइन बहुत सारे लगाना है तो कोई इशू नहीं सर। अच्छा एफ ऑफ टू प्लस की वैल्यू कितना हुआ, एफ ऑफ टू की वैल्यू सर जो है वो फोर है, फोर के फोर की जो वैल्यू वही फोर होगा, ज्यादा से ज्यादा आप बोल दो four point zero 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 one. अगर मैं बहुत ध्यान से देखूं तो तीनों वैल्यू सेम है, ये तीनों वैल्यू सेम है। इसका मतलब है कि क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं एफ टू माइनस हाँ equal to F two plus हाँ equal to F of two, क्या मैं लिख सकता हूं? और ये सभी वैल्यू लगभग फोर ही है, ये सभी वैल्यू लगभग फोर ही है। अच्छा जब हम ऐसी बात करते हैं तो थोड़ा सा प्रेशर बढ़ता है कि एक तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट बोलने से एक एक स्टूडेंट को बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि ये उसकी फीलिंग का पार्ट नहीं होता, उसको ये अच्छा लगता है सर ये पहला अच्छा था sir, x tends to two sir two put कर दी, एक्स टेंड्स टू टू। तो मैं अभी आपको बताने वाला हूं कि जो आप सोच रहे हो यहाँ पे सब सही है, आप यहाँ कुछ भी सोचो, आपको लगता है सर मैं टू ही पुट कर दूंगा, सर एक्स टेंड्स टू टू है तो भी टू पुट कर दूंगा, आप सब जगह सही हो, गलत कब कब होंगे देखते जाना। तो मैं बोला कि देखो यार जब मैं लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करता हूँ इसका मतलब इसके जस्ट पहले की वैल्यू, और राइट हैंड लिमिट की जस्ट बात करता हूँ मतलब इसके जस्ट बाद की वैल्यू, ठीक है, ये इसका मतलब होता है। मतलब की बात कर रहा हूं अभी कि लेफ्ट हैंड लिमिट का क्या मतलब हो सकता है, जो लेफ्ट से आ रहा है तो टू के लेफ्ट का एकदम नियरेस्ट वैल्यू, और राइट मतलब टू के जस्ट राइट का, राइट हैंड साइड से आ रहा है, लेफ्ट हैंड साइड से आ रहा है, और एक्स इक्वल टू टू पे आपके पास ये है। इसका मतलब सर ये मतलब हुआ कि left hand limit, right hand limit और एक फंक्शंस की जो वैल्यू होती है उन सब पे वैल्यू सेम होती है? नहीं, ऐसा मतलब नहीं है। यहाँ पे जरूर ऐसा मतलब है कि आप एफ टू बोलो फोर आएगा, एफ टू माइनस बोलो फोर आएगा, थ्री पॉइंट कितने भी नाइन लिखो फोर ही होता है यार। सर फोर पॉइंट जीरो जीरो one को फोर लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो आप। तो आप टू माइनस बोलो, टू प्लस बोलो, टू पे बोलो, सब वैल्यू सेम है। तो अभी क्या हुआ, अब हमारे अगर हम एक अच्छे स्टूडेंट कैलकुलस के बनने जा रहे हैं तो लिमिट पढ़ रहे हैं, हमारे मन में जब हम पढ़ते हैं तो हमारे मन में क्वेश्चन रेज होना चाहिए, ठीक है। लेकिन जब क्वेश्चन रेज हो रहे हैं तो हमको ये भी पता है कि उसका आंसर कोई देने वाला नहीं है, बस हम पढ़ रहे हैं और कुछ न कुछ रेज हो रहे हैं। एक अच्छा लर्नर कौन होता है जिसके मन में क्वेश्चन रेज हो, और एक अच्छा टीचर कौन होता है जिसको अपने आप पता है कि आपके मन में क्वेश्चन क्या हो रहे होंगे, और जैसे ही मैं आगे बढ़ूंगा, क्योंकि लाइव तो हो नहीं अभी मेरे साथ आप, जैसे मैं आगे बढ़ूंगा और आपके माइंड के क्वेश्चन मैं रीड कर रहा हूं, मतलब मैं अभी पढ़ा रहा हूं, रिकॉर्डेड लेक्चर है, लेकिन मैं रीड कर रहा हूं कि अगर आप सोच रहे होंगे तो क्या सोच रहे होंगे, और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा और आपके माइंड के हर क्वेश्चन क्लियर करते जाऊंगा, तो ये एक साइन होता है एक अच्छे टीचर का कि वो बिना बात किए एक स्टूडेंट के मन की बात समझ ले। और एक अच्छे स्टूडेंट की ड्यूटी बनती है कि वो सोचना चालू करे कि उसको क्या-क्या फील हो रहा है कि यार ये होता तो क्या होता और वो होता तो क्या होता, और आराम से वो देख भी रहा है। ठीक है, देखना, ठीक है सर, ये बड़ा अच्छे से हम फंक्शन लिए। तो मैं बोल रहा था कि अच्छा लिमिट मतलब क्या होता है, तो लिमिट डिस्क्राइब करता how a function behave near a point instead of point, मतलब उस पॉइंट की जगह पे उस पॉइंट के नियरर में कैसे लिमिट आपके पास फंक्शन का बिहेवियर होगा, ये लिमिट डिस्क्राइब करता है एक फंक्शन का बिहेवियर उस पॉइंट के नियर में, नियरर में कैसा बिहेवियर होगा। ठीक है, हम बोल रहे हैं कि टू के अराउंड में बिहेवियर कैसा, तो हमको दिख रहा है सर फोर तो वैल्यू है सर, टू के पहले देख लो आप, एकदम टू के जस्ट पहले या टू के जस्ट बाद देख लो सर, टू पे भी देख लो, किसी भी जगह पे देखो फोर फोर ही होता है, क्योंकि three point nine nine sir four ही लिखते दुनिया, और four point zero zero one sir ये भी फोर लिखते। चलो सब बातें वैलिड है। तो पहले मैं वो बात किया जिसमें लगे कि सर सभी तो सेम होता है, कौन सी ऐसी बड़ी बात आ गई और कौन सा इतना लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट करने की जरूरत पड़ गई। ठीक है, इट्स ओके, लेक्चर खत्म होते तक आपको आइडिया हो जाएगा कि मैं क्या-क्या बात करना चाहता हूं। अच्छा, लिमिट जब हम बात करते हैं तो हम टेंड्स टू बात करते हैं कि यार एक फंक्शन है x टेंड्स टू ए है और इस फंक्शन की एक वैल्यू आ गई जिसको एल बोलते हैं, लिमिट की value x tends to a। हम बोलते हैं कि क्या आपके पास ये है कि x जो एक्सिस है उसमें अप्रोचेस टू जब ए पे जब हम पहुंच रहे, x इक्वल टू ए पे जब हम पहुंच रहे, ये है आपके पास x टेंड्स टू ए जो लिमिट आपके पास दिया है x टेंड्स टू ए, इसका मतलब है कि x एक्सिस में जब मैं a के अप्रोच पहुंच रहा हूं तब क्या होगा। और ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू है कि उस फंक्शन की वैल्यू इस पॉइंट के जब अप्रोच पे पहुंच रहे तो उस फंक्शन की वैल्यू उस समय क्या होगी। तो what is the value of y getting closer to, इसका मतलब है उस पॉइंट पे, इसका मतलब क्या है, जब मैं बोलता हूं कि x टेंड्स टू टू है, इसका मतलब क्या है कि x एक्सिस में जब मैं टेंड्स टू टू, टू के नियरर पहुंचता हूं, इसका मतलब होता है x टेंड्स टू टू। ठीक है, अच्छा ये जो आंसर आने वाला है एफ ऑफ एक्स इस लिमिट का, इसका मतलब है तो इस फंक्शन जब इस पॉइंट पे, ये जो वैल्यू है ये y, y एक्सिस है, इस फंक्शन की वैल्यू क्या होगी nearer to this, this point. ये जो पॉइंट दिख रहा है आपके पास सॉल्यूशन का पॉइंट, मतलब इस कर्व का पॉइंट, इसके नियरर वैल्यू क्या होगी। तो सर इसके नियरर तो सर टू के नियरर तो वन पॉइंट नाइन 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 होता है, हाँ टू के नियरर तो टू पॉइंट जीरो जीरो वन होता है। यही तो बोल रहा हूं कि राइट में राइट हैंड लिमिट, लेफ्ट में लेफ्ट हैंड लिमिट, और इस फंक्शन की जो वैल्यू है लेफ्ट हैंड लिमिट में क्या और राइट हैंड लिमिट में क्या, हम देख भी चुके थे वैल्यूज। ठीक है, अभी भी मेरे को लगता है कि उतने अच्छे से क्लियर नहीं हुआ होगा और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आ, कुछ बातें आ, आ, जो बड़ी इंटरेस्टिंग होती है, कंसेप्चुअल होती है, उन बातों में डाउटफुल चीजें रहती है। आप इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे लिमिट, तो इलेवन ट्वेल्थ आप आईआईटी की कोचिंग किए होंगे तो बहुत जगह पढ़े होंगे, तो बहुत ध्यान से समझना जरूरी है। और मैं जिस तरीके से आपको एग्जाम्पल फ्रेम करूंगा आपको एकदम क्लियर होगा लेफ्ट हैंड लिमिट का कंसेप्ट, राइट हैंड लिमिट का कंसेप्ट, सब कंसेप्ट क्लियर होगा। तो जैसे बता दिया कि यार लिमिट का फॉर्मूला क्या होता है, तो बोले टेंस टू वैल्यू है बोले, और फंक्शन की वैल्यू भी टेंस टू है। इसका मतलब है इस फंक्शन का जो आंसर है वो भी टेंस टू है, क्योंकि आप x की वैल्यू पुट नहीं कर रहे हो, आप x tends to a put कर रहे हो, और वो फंक्शन की जो वैल्यू है वो भी टेंस टू है कि कितने क्लोजर उसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अच्छा, एक स्टूडेंट के मन में हमेशा यही वाला पॉइंट्स पे डाउट रहता है कि सर एक फंक्शन की वैल्यू का होना और टेंस टू होने में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अच्छा, जब मैं बोलता हूं कि सर राइट हैंड लिमिट आपके पास क्या है, राइट हैंड लिमिट, जब मैं राइट हैंड लिमिट बोलता हूं तो लिमिट फ्रॉम द राइट होता है, राइट हैंड लिमिट समझना R H L. Right hand limit बोल रहा हूं तो right hand limit of a function is the value the function approaches when the variable approaches its limit from the right. अच्छा, ये तो बहुत नॉर्मल बात हो गई। हाँ बिल्कुल, this can be written as a plus, इसलिए बोला था कि मेरे को टू पे चाहिए था तो टू प्लस लिखा था, देखो मैं टू प्लस लिखा था, is the two plus, is the right hand limit, is the two plus. अगर मेरे को x इक्वल टू ए पे कोई वैल्यू निकालना है, एक फंक्शन की वैल्यू x इक्वल टू है, मेरा फंक्शन क्या था, मेरे पास सर लिमिट है, हाँ x टेंड्स टू ए ये हमारा है, और f ऑफ x है, ये एक फंक्शन की वैल्यू और x टेंड्स टू ए, ये लिमिट का style is the x tends to a. अच्छा, इसमें राइट हैंड लिमिट क्या होगा, x टेंड्स टू x की वैल्यू a प्लस, और यहाँ पे आपके पास अगर मैं बोलूँ ना कि इसकी वैल्यू क्या होगी तो a प्लस है, और आप आराम से लिख सकते हो कि इस फंक्शन की वैल्यू, ये तो लिखने का मैथमेटिकल स्टाइल है, नहीं तो आप f ऑफ ए प्लस लिख सकते हो। इसका मतलब है कि अगर मैं बोलूँ ना कि sir f of a plus लिखूँ क्या तो ज़्यादा अच्छा है, this the f of a plus. कहाँ आप इस तरीके से जाते हो, मैं बोला एफ ऑफ ए प्लस लिखो ना यार सीधे। अच्छा अच्छा, जब मैं राइट हैंड लिमिट की बात करता हूँ x इक्वल टू ए पे, तो मैं बोल देता हूँ कि अगर मेरे को इस फंक्शन की वैल्यू निकालना है तो एक ये जो स्टाइल है this one is very good. क्या करते हैं हम, हम ले लेते हैं जिस भी फंक्शन की वैल्यू आपको निकालना है जिस भी पॉइंट पे, मैं h टेंड्स टू जीरो लिया और उस फंक्शन में जो एफ ऑफ एक्स था उसमें x की जगह a पुट कर दिया क्योंकि मेरे को a निकालना था, और फिर h लिया। h क्या है ध्यान देखना ये वाला चीज, इस चक्कर में कभी-कभी बड़ा एक स्टूडेंट को डाउटफुल हो जाता है कि यार ये क्या लिखने का तरीका अच्छा भी नहीं दिख रहा है। A प्लस एच लिखा, राइट हैंड लिमिट है आपके पास, a प्लस एच लिखा और h टेंड्स टू जीरो लिखा। H क्या आपके पास, h is very very small positive number approaching to zero. ऐसी कोई चीज नहीं है कि मैं एक्सप्लेन करूंगा और किसी को डाउट आ जाए, उसके लिए पूरा सुनना पड़ेगा। तो h टेंड्स टू जीरो लिखा है because h is very small value, और f of a plus h लिख दिया, f of a plus h। इसका मतलब क्या है पता है, जब मैं राइट हैंड लिमिट की बात कर रहा हूं, मतलब जब मैं राइट हैंड लिमिट की बात करने जा रहा हूं तो राइट हैंड लिमिट आपके पास, नया पेज बना लेते हैं यार, अच्छा लगेगा। हाँ, जब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे पास फंक्शन तो ये है x टेंड्स टू ए और एफ ऑफ एक्स है, ठीक है, यही हमारे पास था, ये हमारा क्वेश्चन हो गया और इसके बारे में हम बात कर रहे थे, ये हमको नहीं पता कि आंसर क्या है, ठीक है। अच्छा, जब मैं राइट हैंड लिमिट बोलता हूं तो मैं बोलता हूं कि राइट हैंड साइड से right hand limit. Right hand limit का कंसेप्ट ये है कि limit x tends to a plus लोग बोल देते हैं और एफ ऑफ एक्स बोल देते हैं। मैं तो बोलता हूं कि डायरेक्ट इस फंक्शंस की जो वैल्यू आपके पास directly f of a plus आप लिख सकते हो, एक्स की जगह ए प्लस, ये एफ ऑफ ए प्लस, इस डायरेक्ट अपन ऐसा स्टार्ट करेंगे तो भी चलेगा। अच्छा, इसको लिखने का एक स्टाइल ये है कि लिखने वाइज हम ऐसा लिखते हैं कि limit h tends to zero उस फंक्शंस की वैल्यू एक्स की जगह ए था तो ए लिख दिए और a plus h is the right hand, is the a plus h. अब जब मैं h tends to zero put करूंगा तो सर एफ ऑफ ए तो आएगा। ध्यान से देखो, ए प्लस एच किया, कोई बोले कि सर इतना क्या बात कर रहे हैं सर, h tends to zero लिख रहा हूं, h is very small और ए प्लस एच कर दिया राइट हैंड लिमिट को, और h जब जीरो पुट करूंगा तो एफ ऑफ ए तो आएगा। क्या ही इसमें बार बार एक ही एक बात को हम अलग अलग तरीके से करके कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं, नहीं कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रहे। जब हम कोई चीज पढ़ते हैं ना तो स्टार्ट ऐसे ही होता है। तो ये लिखने का स्टाइल है, is the right hand limit, ये राइट हैंड लिमिट लिखने का स्टाइल। अच्छा, अगर ये राइट हैंड लिमिट स्टाइल है तो लेफ्ट हैंड लिमिट का स्टाइल क्या होना चाहिए? अच्छा, लेफ्ट हैंड लिमिट का स्टाइल होना चाहिए लिमिट एक्स ए माइनस, ये एफ ऑफ एक्स, और मैं तो ये भी नहीं लिखना चाहूंगा, मैं तो बोलूंगा f of a minus, a के जस्ट पहले भाई साहब। और अच्छा, इसको ऐसा लिखना है तो limit h tends to zero f of a minus h, ये बोला जाता है आपके पास, अगर ध्यान से देखा जाए इसको बोला जाता है कि ये ध्यान देना है अपने को कि ये जो स्टाइल है, ये जो स्टाइल है आपके पास राइट हैंड लिमिट की, दिस स्टाइल, ये ये जो दिख रहा है आपके पास, ये स्टाइल जो है, ये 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 आपके पास है right hand limit, the right hand limit style, ये h tends to zero f of a plus h. और ये जो दिख रहा है आपके पास दिस वन, ये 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 आपके पास है लेफ्ट हैंड लिमिट स्टाइल, ये लेफ्ट हैंड लिमिट स्टाइल। अच्छा, इनकी जरूरत क्या पड़ी सर? अरे अभी पता चलेगा ना भाई, ये सब जरूरत क्यों पड़ी, क्यों कर रहे हैं राइट और लेफ्ट क्यों कर रहे हैं सर? सीधे तो sir f of a put कर देते। अभी आपके मन में आ रहा होगा कि सर इतना क्वेश्चन मार्क की जरूरत कहाँ है सर, एफ ऑफ ए नहीं कर दोगे? देखते जाओ बस, अभी आप एफ ऑफ ए कर दोगे। अच्छा, कब होता है कब नहीं होता है और इन सब की जरूरत क्यों पड़ी, तो जैसे जैसे भी जैसे जैसे दस मिनट निकलेगा आपको और ज्यादा क्लियर होते जाएगा। तो लिखने का स्टाइल देख लो, पहले तो स्टाइल देख लो कि अच्छा sir f of a plus लिख दिए, एफ ऑफ ए माइनस लिख दिए, ए प्लस मतलब ए के जस्ट बाद राइट हैंड, ए माइनस मतलब ए के जस्ट पहले मतलब लेफ्ट, तो is the left hand limit, the right hand limit, ये हम लिख दिए। ओके, ये लिखने का हमारा स्टाइल था। तो हम बोल रहे हैं कि राइट हैंड लिमिट क्या होता है आपके पास, तो ये लिख दिए हम लोग, ठीक है, ये मैं मैथमेटिकली लिखा। लेफ्ट हैंड लिमिट भी बता चुका हूँ, लेफ्ट हैंड लिमिट आपके पास ये लिखा हुआ है एच टेंड्स टू जीरो, ये दिख रहा होगा आपको, this one h tends to zero a minus h, और ये वही बात है कि एच जो होता है वेरी वेरी स्मॉल अप्रोचिंग टू जीरो, ठीक है भैया।
तो लेफ्ट हैंड लिमिट लिखने का स्टाइल और राइट हैंड लिमिट लिखने का स्टाइल मैं बता दिया पहले आपको। तो जब इसको अप्लाई करेंगे, अच्छा किसी भी चीज को आ, सिर्फ लिखने से कुछ नहीं होता है जब तक आपको उसका एप्लीकेशन ना पता हो। अब देखिएगा thought process of limit at a point. जब मैं थॉट प्रोसेस की बात करता हूं लिमिट के बारे में तो मेरे माइंड में क्या क्या बातें होना चाहिए। मैं बोल रहा हूं कि क्या क्या बातें होना चाहिए। कोई भी फंक्शन की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है, गिवन है कि किसी फंक्शन की वैल्यू निकालना, तो first we calculate the left hand limit and right hand limit. हमारे पास ये स्टेप नंबर वन लिखा मैं कि यार पहले कैलकुलेट कर लो। अच्छा लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होता है, बोले h tends to zero a minus h, okay. Right hand limit क्या होता है, बोले h tends to zero a plus h is the right hand limit, is the left hand limit. अच्छा ए क्यों आया, क्योंकि x इक्वल टू ए पे फाइंड आउट करना था, लेफ्ट और राइट हैंड लिमिट हुआ। अच्छा इसके बाद इंटरेस्टिंग क्या है कि आपको एग्जिस्ट कर एग्जिस्टेंस चेक करना है लिमिट का। अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है x इक्वल टू ए पे तो आप बोलते हो कि left hand limit equal to right hand limit है। मतलब अगर लेफ्ट और राइट हैंड लिमिट सेम आया, if left hand limit equal to right hand limit, तो आप बोलोगे कि लिमिट एग्जिस्ट करता है x इक्वल टू ए पे। ये नंबर स्टेप नंबर टू होता है। इसका मतलब है कि मेरे को अगर लिमिट एग्जिस्ट करता है कि नहीं, सर लिमिट एग्जिस्ट करता है कि नहीं मतलब क्या लिमिट नहीं भी एग्जिस्ट करता है कि हाँ नहीं भी करता है। अभी तो मैं बहुत सिंपल सा लिया, तो मैं लेफ्ट हैंड लिमिट का लिखा result style, right hand limit का लिखा, अगर दोनों बराबर है तो लिमिट एग्जिस्ट करेगा, अगर दोनों बराबर है तो क्या करेगा, लिमिट एग्जिस्ट करेगा। ये देखना बड़ा इंटरेस्टिंग है कि दोनों बराबर कब नहीं होगा। ओके, अगर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट सेम नहीं है, not equal to, then limit does not exist at x equal to a. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर दोनों की वैल्यू सेम नहीं है तो फिर लिमिट की वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी एक्स इक्वल टू ए पे। इफ लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट और both are oscillatory then limit does not exist at x equal to a. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सर ये तो समझ नहीं आया कि ऑसिलेटरी मतलब क्या होता है, ये मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, इसका क्या मतलब है थोड़ी देर में बताऊंगा। Both points are very very important. और क्या है कि mathematical treatment is very important, mathematical treatment is very important. वैसे भी यार जब हम लिमिट की बात करते हैं तो हमारी जिंदगी में भी लिमिट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हर चीज की एक लिमिट होती है, चाहे अपर लिमिट हो चाहे लोअर लिमिट हो, ठीक है। लिमिट इज वेरी इंपॉर्टेंट ना, चाहे आप चाहे आप खर्चा कर रहे हो उसकी कितनी लिमिट है, आप अर्न कर रहे हो उसकी कितनी लिमिट है, बहुत सारी बात है। डाइट आपके पास है उसकी कितनी लिमिट है। तो कभी कभी अपर लिमिट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, कभी कभी लोअर लिमिट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। लिमिट इंपॉर्टेंट है इन जनरली, चाहे वो मैथ्स हो चाहे जिंदगी हो, लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और लिमिट में बोलते हैं लिमिट में रहना सीखो करके, तो लिमिट में रहना क्यों बोला जाता है, क्योंकि लिमिट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि एक पर्टिकुलर उस बाउंड्री को क्रॉस करेगा तब क्या होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपके पास लिखा और अभी तक इतना इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा मेरे को। अगर कोई मेरे को टीचर एक्सप्लेन करता, इतनी बातें करता, तो मैं सोचता यार मजेदार बात तो नहीं हो रही है। एक तो ये मैथ्स अच्छा नहीं दिख रहा है, ये ऐसी चीज़ें देखने में अच्छी नहीं लगती है, ऊपर से सर कुछ कुछ आप बोल रहे हो और आप ही समझ रहे हो, और ये लेफ्ट हैंड लिमिट, ये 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 left hand limit, right hand limit, ये तो एक तो देखने में अच्छा नहीं दिख रहा है, दूसरा इसकी जरूरत क्या पड़ी ये भी समझ नहीं आ रहा है। शुरू से जो आप फंक्शन लिए थे वो तो बड़ा आसान था कि सर x इक्वल टू टू पे सर मैं पुट कर देता, सर फोर तो दिख रहा था, पता नहीं आप उसके आगे और पीछे क्यों पड़ गए, उसके आगे और पीछे क्यों पड़ गए, सीधे पुट कर देते सर x इक्वल टू टू पे सर लिखा तो था सर। हाँ ये बात तो है कि आपके माइंड में कुछ बातें तो चल ही रही होगी।
ठीक है, तो ये था कि थॉट प्रोसेस क्या होना चाहिए। तो हम बोल रहे हैं left hand limit right hand limit को आप निकाल लो, दोनों अगर बराबर है तो लिमिट एग्जिस्ट करेगा, दोनों बराबर नहीं है तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। और कुछ कुछ बातें थी, ऐसा करके हम स्टार्ट किए। अच्छा, अब क्या है पता आपके पास, जब हम ऐसी बातें करते हैं, जब हम ऐसी बात करते हैं तो पता है कुछ बातें बड़े ध्यान से देखने वाली बात होती है। क्या ध्यान से देखने वाली बात होती है कि जब मैं लिमिट की बात करता हूं किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है, तो मैं क्या करता हूं, इस वाले को पहले इसको, इसको बाद में आऊंगा, ये इंटरेस्टिंग बात है, मैं इस पे आता हूं, ध्यान देखना आप, मैं इसके पहले के दो पेजेस पे वापस आऊंगा, मैं यहां पे हूं, मैं, मैं बोल रहा हूं कि यार limit x tends to zero है। कोई बोले कि sir limit x tends to zero one by x है। अब कोई बोले कि सर, किसी को मैं बोलूं कि यार एक नॉर्मल एक स्टूडेंट को दे दूं, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को दे दूं, और वो आई I T JEE वगैरह नहीं निकाला, एक नॉर्मल कॉलेज में पढ़ता है, एक्स टेंड्स टू जीरो दे दूं, तो वो क्या करेगा? मैं बोलूंगा कि देखो यार एक फंक्शन है वन बाई एक्स, हाँ सर, और मेरे को ना इस फंक्शन की value x tends to zero पे निकालना है, इस फंक्शन की value limit x tends to zero और इस फंक्शन की वैल्यू निकालना है। तो बोलेगा सर इसमें भी क्या रखा है sir, x tends to zero f of zero कर दो सर, और एफ ऑफ जीरो करोगे तो वन बाई जीरो आ जाएगा, और वन बाई जीरो इनफाइनाइट होता है, हाँ one by zero is the infinite, तो answer is infinite sir, answer is infinite sir. One by x से एक्स टेंड्स टू जीरो लिखा है, one by zero is infinite, तो सर आ गया सर, तो ये इनफाइनाइट। अगर मैं बोलूँ कि नहीं रॉन्ग आंसर, अच्छा मैं बोलूँ कि ये रॉन्ग आंसर है, तो अभी कोई कुछ लोगों के दिमाग में क्या चल रहा होगा, और ये sir one by zero indeterminate form होता है, one by zero indeterminate form नहीं होता है, सॉरी। कोई सोच रहा होगा कि अच्छा फिर आपको कुछ भी नहीं पता, क्या सिर्फ रॉन्ग लिखने से आप सोचो कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म, फिर आपको इनडिटर्मिनेट भी नहीं आता, सिर्फ आपको रॉन्ग लिख रहा है इसलिए इनडिटर्मिनेट सोच रहे हैं आप, तो फिर आपको बहुत कमियां हैं। क्या कमियां हैं? फिर आपको इतना भी नहीं आता मैथ्स, आपको समझना पड़ेगा कि आपको जब कोई आंसर कोई गलत बोलता है तो आप कुछ खोजते हो कहीं से अपने दिमाग से कि सर इसलिए जीरो क्योंकि सर मेरे को लगता है इनडिटर्मिनेट होना चाहिए। कौन बोला one by zero infinite indeterminate होता है भाई, one by zero is the infinite value, ठीक है, वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं होता। अभी तो मैं इनडिटर्मिनेट फॉर्म पढ़ा भी नहीं रहा हूँ, अभी तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म पढ़ाऊंगा यार, अभी नहीं पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है। अब ये मैं बोल रहा हूँ कि रॉन्ग आंसर है, अब समझना, देखना, अभी अच्छे से देखना क्या है कि limit x tends to zero बोल रहा हूँ। अच्छा ये सब पता ही नहीं होता तो क्या करते? अच्छा सर अगर ये पता नहीं होता ना तो सर मैं ये करता, क्या करते भैया? सर देखिए सर, अगर ये फंक्शन की वैल्यू अगर एफ ऑफ एक्स है तो अगर मैं बोलूँ सर राइट हैंड लिमिट क्या होगा, right hand limit, right hand limit होगा यार f of zero plus zero की जस्ट बात, हाँ सर। लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होता है सर, लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होता है sir, f of zero minus, बिल्कुल सही। अच्छा अगर मैं लिखना चाहूँ कि f of zero plus right hand limit के बारे में बात करता हूँ sir, f of zero plus लिखने वाइज थोड़ा अच्छा कर देता हूँ, थोड़ी देर की तो बात है सर, हाँ x tends to sir zero plus था सर, ये राइट हैंड लिमिट लिख रहा हूँ, और one by x sir, f of x one by x लिख दो, one by x, yes sir one by x, ये एफ ऑफ एक्स। इसको अगर मैं ऐसा लिखूं तो सर जैसा आप बोले थे कि limit h tends to zero, h is very very small value, और एक्स की जगह कितना हो गया सर, हम कर क्या रहे हैं sir, x tends to zero, तो एक्स का जीरो हो गया, तो zero plus a plus h है, ये ए प्लस एच है, ए प्लस एच है, ये ए की जगह जीरो, एक्स टेंड्स टू जीरो, हम ए प्लस एच लिखते थे राइट हैंड लिमिट को, ए दैट मीन जिस फंक्शन पे, जिस पॉइंट पे निकाल रहा हूं मैं, approaches to that that point, वो जीरो है अभी, तो इसलिए a plus zero, a plus h लिखा हुआ। अच्छा इसको फिर से मैं लिखता हूँ sir, limit h tends to zero one by h, क्यों one by h sir, zero plus h करोगे तो वन एच ही बचेगा ना, वन बाई एच। अब पुट करो एच, एच की वैल्यू जीरो, अब एच की वैल्यू जब मैं जीरो पुट कर रहा हूँ तो वन बाई जीरो की वैल्यू इनफाइनाइट। सर फाइनली वही तो किया, आप रुको यार अभी देखते जाना। अच्छा ये हो गया आपके पास राइट हैंड लिमिट। अब देखो लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे लिख रहा हूं मैं, लेफ्ट हैंड लिमिट ये f of zero minus, limit x tends to zero minus one by x, limit h tends to zero, ये one upon a minus h, zero minus h. अच्छा तो कितना हो गया sir, limit h tends to zero और sir one upon minus h, sir one upon minus h है ना, ए माइनस एच है इस बार, ए जीरो है, ए जीरो क्यों, क्योंकि फंक्शन जिस पे निकालना है लिमिट की वैल्यू वो ए, ए की वैल्यू जीरो है, एक्स टेंड्स टू जीरो। अब एच जीरो पुट करो सर, वन बाई सर तो माइनस आ गया, माइनस वन बाई एच है, ये था माइनस वन बाई एच ना। अगर आपको लगता है कि सर मेरे को माइनस ऊपर लगाना है, माइनस ऊपर लगा लो। आपको लगता है कि सर यहाँ माइनस लिखना है, यहाँ लिख लो, तो कहीं पे भी लिख लो, यहाँ लिख लो, यहाँ लिख लो, यहाँ लिख लो। तो सर एच टेंड्स टू जीरो तो माइनस वन बाई जीरो, बाहर माइनस कर लो सर, माइनस इन्फाइनाइट आ रहा है। अच्छा हाँ सर माइनस इन्फाइनाइट आ रहा है सर, तो क्या दिख रहा है आपको सर, माइनस इन्फाइनाइट आया, मतलब सर देखिए f of zero plus right hand limit की वैल्यू सर इन्फाइनाइट आया सर। अच्छा और एफ ऑफ जीरो माइनस की value sir left hand limit की वैल्यू कितना आया, माइनस इन्फाइनाइट। क्या दिख रहा है आपको sir, right hand limit is not equal to left hand limit, फिर sir limit does not exist, limit does not exist, limit does not exist. तो सर लिमिट तो एग्जिस्ट नहीं करेगा sir, limit does not exist, limit exist नहीं करेगा सर। तो इसका आंसर, इसका आंसर क्या था इस क्वेश्चन का, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, तो वैल्यू बता ही नहीं सकता कोई। अच्छा इन्फाइनाइट बोल के आप गलत बोल रहे थे, इन्फाइनाइट बोल के आप गलत बोल रहे थे, limit does not exist actually. Right hand limit और लेफ्ट हैंड लिमिट आपके पास देखो एक इन्फाइनाइट एक माइनस इन्फाइनाइट आया। अच्छा ऐसा सोचना होता है। अभी ध्यान से देखिएगा, एक तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, इसका मतलब है कि सोचो मेरे पास, मेरे पास कोई क्वेश्चन कर रहा है कि सर एक क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है सर, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू वन बाई एक्स है, हो गई अभी तो ये तो था, यही क्वेश्चन चल रहा अपना। सर मेरे को दो चीज फाइंड आउट कर दो सर, फाइंड Find first one sir f of zero की वैल्यू बता दो सर। अच्छा दूसरा limit x tends to zero और एफ ऑफ एक्स, ये दो बातें पूछ रहा हूं मैं किसी से। सर अभी तो पढ़ रहे थे, रुक जाओ, अभी पढ़ रहे थे मतलब इसलिए तो पूछ रहा हूं। पता है एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कोई पूछ रहा है, इसका मतलब है ये लिमिट नहीं है, इसका मतलब है कि इस फंक्शन की वैल्यू जीरो पे पूछी जा रही है, इसको फंक्शनल वैल्यू बोलते हैं। सीधे जीरो पुट कर दोगे वन बाई जीरो, और इस क्वेश्चन का आंसर इन्फाइनाइट है, तो पहले का आंसर इन्फाइनाइट है, इसको बोलते हैं फंक्शनल वैल्यू। पहले वाले पार्ट में कोई लिमिट की बात नहीं है, क्योंकि लिमिट क्या डिस्क्राइब करता है, किसी फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट के नियर में कितनी है। ये एफ ऑफ जीरो है मतलब x इक्वल टू जीरो पे वैल्यू कितनी है, ये लिमिट है ही नहीं। तो first part is not related with the limit, ये functional value x equal to zero पे जिसका आंसर वन बाई जीरो इन्फाइनाइट है। अच्छा सेकंड क्या है, सेकंड है लिमिट का क्वेश्चन कि जब x टेंड्स टू जीरो होगा, जब x टेंड्स टू जीरो होगा तो इस फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, तो फंक्शन अप्रोचेस कितना होगा ये बताना होता है जब लिमिट अप्रोचेस टू जीरो है, ये मतलब होता है लिमिट का क्वेश्चन। अच्छा जब आप ये कर रहे थे तो आपको क्या पता चला, जब आप ये कर रहे थे तो आप दो दो चीज कैलकुलेट किए, एक राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट किए, एक लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट किए। जब राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट किए तो एफ जीरो प्लस की वैल्यू इन्फाइनाइट आया, बिल्कुल, और जब लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट किए तो एफ जीरो माइनस की वैल्यू माइनस इन्फाइनाइट आया। आप देखिए यार ये तो दोनों बराबर नहीं है, यस, तो फिर आप बोले कि लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, फिर आप बोले लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो सेकंड पार्ट का आंसर क्या पता है, इस फंक्शन की value x tends to zero does not exist, और इसका आंसर क्या है, इन्फाइनाइट। ये हुई दो बातें। इसका मतलब सर एक फंक्शन जो है, हाँ हाँ हाँ, एक फंक्शन की वैल्यू सर जब हम बोलते हैं कि इसकी वैल्यू कितनी होगी इस जगह पे, तो ये फंक्शनल वैल्यू हुआ, हाँ, और फंक्शनल वैल्यू अलग होता है क्या लिमिट से? हाँ अलग होता है, फंक्शनल वैल्यू अलग होता है। सर सर फिर अब तो सर और डाउटफुल हो गया, क्यों डाउटफुल हो गया सर? अभी थोड़ी देर पहले जब आपके पास एक क्वेश्चन था, ये तो अभी पढ़ा नहीं रहा हूँ, ये थोड़ी देर बताऊंगा सर। अभी जब हम थोड़ी देर पहले जब आप जब आज पहली क्लास जब जैसे स्टार्ट किया आज की क्लास, तो आप बोल रहे थे कि सब वैल्यू सेम है सर, ये सब वैल्यू सेम है सर, टू पे टू प्लस ये सब लिखे थे सर, टू प्लस टू माइनस, ये लेफ्ट हैंड लिमिट है, हाँ, ये राइट हैंड लिमिट है सर, सब तो बराबर लिख दिए थे सर आप, हाँ सब बराबर लिखा था मैं। तो सर आप ये तो फंक्शनल वैल्यू है सर, ये फंक्शनल वैल्यू कोई आप left hand limit right hand limit के बराबर रखे और सब बोले फोर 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 है, हाँ। तो पता है दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है, ये और जो अभी मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था, ये फंक्शन पूरा कंटिन्यूअस है, दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, देखो ध्यान से, दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस। एक कंटिन्यूअस फंक्शन में, एक कंटिन्यूअस जो फंक्शन होता है, कंटिन्यूअस जो फंक्शन होता है उसमें आप ना कोई भी वैल्यू निकालो सब वैल्यू सेम आएगी। कंटिन्यूअस फंक्शन में कोई भी वैल्यू निकालो सब सेम आएगा, कोई इशू ही नहीं होता है। और जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होते हैं, जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होते हैं उस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे आपको लिमिट कैलकुलेट करने को बोल रहा हूँ, तो फिर ना वहां पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता, पता है आपके पास। ये दो पे, दो पीपीटी छोड़ दिया, अभी आऊंगा वापस आऊंगा। इस जगह पे x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, कैसे पता चला सर? ये देखो राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू बराबर नहीं है। अब पता है अगर मैं इसको ग्राफिकली डील करता, वन बाई एक्स का फिगर बना चुके, तीन क्लास बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं मैं, कैलकुलस का lecture one, lecture two, lecture three, lecture four है, कैलकुलस का लेक्चर फोर है ये, तो मैं तीन क्लास बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं, अगर आप ध्यान दोगे। पता वन बाई एक्स का फिगर क्या था? वन बाई एक्स का फिगर क्या था सर? ये हाइपरबोला था सर, एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का फिगर था सर। अच्छा, एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का फिगर ये होता है, देखो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का फिगर ये होता है, ये the one by x figure. पता है एक्स इक्वल टू जीरो की जब आप बात कर रहे हो तो ये पॉइंट है एक्स इक्वल टू जीरो ये। और पता है आपके पास जब राइट हैंड लिमिट की बात करते हैं तो जीरो के जस्ट बाद ना टूवर्ड्स इन्फाइनाइट है, वन बाई एक्स है जीरो के जस्ट बाद। जब मैं राइट हैंड लिमिट की बात करूंगा ना तो वो ये वैल्यू है, ये ये वैल्यू आपके पास राइट हैंड लिमिट की वैल्यू जीरो के जस्ट बाद। और लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू की बात करूंगा तो वो ये वैल्यू है जीरो के जस्ट पहले, और जीरो के जस्ट पहले ना माइनस इन्फाइनाइट है, और जीरो के जस्ट बाद ना प्लस इन्फाइनाइट है। पता आपके पास? अलग बात है कि ये ऑड फंक्शन है, सिमेट्रिकल अबाउट द ओरिजिन, ये ऑड फंक्शन है, इज द रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। पढ़ा चुका हूं, इसलिए हर एक एक मेरे लेक्चर का बहुत वैल्यू है, जो जो मैं लेक्चर पढ़ा चुका हूं। अगर आपको लगता है कि सर कुछ कुछ बातें आप ऐसे ही करते हो क्योंकि सर कुछ टीचर बोले कि अरे यार ये सर कुछ भी बता रहे, नहीं मेरे को पता है बेस्ट कैसे बनते मेरे को पता है। और मैं पहले ही बोला हूं जिसको बेस्ट ना बनना हो मेरे को फॉलो करने की नीड ही नहीं है। आप एल हॉस्पिटल रूल लगाओ, दस क्वेश्चन सॉल्व करो, बीस क्वेश्चन सॉल्व करो, एग्जाम देने पहुंच जाओ। हाँ, लेकिन मेरे जैसा टीचर अगर आपको पकड़ेगा ना तो आप अपने आप को छुड़ा नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि आपको सिर्फ ना कुछ रूल आते और कुछ क्वेश्चन आते, आप छुड़ा नहीं पाओगे जब मैं फ्रेम करूंगा क्वेश्चन तो। ठीक है, मैं बोल रहा हूं वन बाई एक्स का फिगर बना, is the rectangular hyperbola, is the odd function, symmetrical about the origin. पता है ये function discontinuous function x equal to zero पे, जो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन होगा, जो भी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन होगा उसकी वैल्यू लोअर लिमिट मतलब राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट कभी बराबर हो ही नहीं सकता, क्योंकि x इक्वल टू जीरो पे जीरो है, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, इसके राइट की वैल्यू अलग और लेफ्ट की वैल्यू अलग है, एक ही जगह पे दो वैल्यू है, एक ही जगह पे दो वैल्यू। इसका मतलब पता है आपके पास राइट हैंड लिमिट की वैल्यू कितना था, राइट हैंड लिमिट जिसको आप एफ जीरो प्लस बोल रहे थे कितना था, सॉल्व किए थे अपन तो इन्फाइनाइट सर, यस। पता है आपके पास लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितनी थी, ये ये लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितनी थी, लेफ्ट हैंड लिमिट की value sir f of zero minus sir कितना था ये सर, दिख रहा है सर माइनस इन्फाइनाइट सर, ये दोनों वैल्यू अलग है। हाँ, जो जब ये दोनों वैल्यू अलग होता है तो उस जगह पे फंक्शन हमेशा डिसकंटिन्यूअस होता है। अब क्वेश्चन है कि सर वन बाई एक्स का फिगर तो अपन जानते थे, क्या दुनिया में हर मैथमेटिकल का इतने सारे लाखों टाइप के मैथमेटिकल फंक्शन होंगे तो एग्जाम में ग्राफ ग्राफ पेपर थोड़ी बनाते रहेंगे या फिगर थोड़ी बनाते रहेंगे, या आप लाखों फिगर थोड़ी बना सकते हो या लाखों फिगर जान भी नहीं सकते हो। इसलिए मैथमेटिकल टूल होता है कि भाई कोई कितना भी होशियार हो हर फंक्शन को खटाखट बना दे, इस ऐसा कोई नहीं हो सकता ए I R one पूरे लोग मिल जाए पिछले दस साल के तो कि हर फंक्शन को ऐसे खटाखट कर दे, ऐसा हो भी नहीं सकता है। इसका मतलब है कि इतना आसान नहीं है। नॉर्मल फंक्शन को और अच्छे फंक्शंस को बहुत होशियार लोग फटाफट ड्रॉ कर लेंगे, और होशियार होगा तो कुछ टफ फंक्शन को ड्रॉ कर लेंगे, लेकिन लाखों फंक्शन को कोई हवा में ड्रॉ कर ले ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मैथमेटिकल टूल आपको ये फैसिलिटी देते हैं कि आप इन बातों से पता कर सको बिना फिगर ड्रॉ करे, तो फिगर भी ड्रॉ है, बिना फिगर ड्रॉ करे कि वो फंक्शन उस जगह पे कंटिन्यूअस था कि नहीं था। अच्छा, ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस था, एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की डिसकंटिन्यूअस फंक्शन में आपके पास एग्जिस्ट नहीं करेगा, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कभी भी सेम नहीं होगी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। अभी स्टार्ट किया हूं क्लास, अभी स्टार्ट किया हूं बस, तो ठीक है। इसका मतलब है सर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। हाँ, लेकिन अगर मैं फंक्शनल वैल्यू बोलता हूं तो x equal to zero direct put कर देते यार, x इक्वल टू जीरो कोई बोलता तो डायरेक्ट पुट कर देते, one by zero infinite answer, ठीक है, वन बाई जीरो डायरेक्ट। इसका मतलब ये है कि आप ये बताना चाह रहे हो सर कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन बाई इन्फाइनाइट है, one by zero that means infinite, ये सही है, हाँ बिल्कुल। और सर आप ये बताना चाह रहे हो कि limit x tends to zero f of x जिसकी वैल्यू वन बाई एक्स था, ये sir limit does not exist, हाँ यही बताना चाह रहा हूं। इसलिए बिना सोचे समझे आप जीरो नहीं पुट कर सकते। हाँ, आप अगर श्योर हो कि वो फंक्शन कंटिन्यूअस फंक्शन है, आप श्योर हो, आपको बहुत आता है, बहुत नॉलेजेबल व्यक्ति हो आप, बहुत आता कैलकुलस आपको, तो फिर तो आपको पहले से ही पता चल जाएगा देखने के बाद कि कब पुट करना है कब पुट नहीं करना है। आराम से देखना है, पहला एग्जाम्पल लिया, ओके। अब सोचो कि एक वन बाई एक्स स्क्वायर, क्योंकि हर हर फंक्शन का तो आप ग्राफिकल मूवमेंट नहीं समझ सकते, तो मैं बोल रहा हूँ कि यार देखो एक्स टेंड्स टू जीरो है। अब कोई सोचे कि सर मेरे को तो जो आता है उसके अकॉर्डिंग तो सर मैं क्या कर दूंगा, सर मैं तो sir one by sir zero का स्क्वायर पुट कर दूंगा sir, one by zero sir infinite, infinite. पता है अब मैं बोलूं कि आंसर करेक्ट है कि रॉन्ग है, अब मैं बोल दूं कि आंसर करेक्ट है, तो पता है ये तो किस्मत वाली बात हो गई कि आपको कम आता तो भी आंसर सही है, आप आपको अगर कम आता है तो आंसर आपका गलत था, वन बाई जीरो आप लिख रहे थे गलत आंसर था, लेकिन आपको कम आता है तो कुछ आंसर तो भी सही हो सकते हैं, ये आंसर सही है, अभी थोड़ी देर पहले वाला आंसर गलत था, तो कम आने से कभी कभी सही और कभी कभी गलत होगा, लेकिन बहुत अच्छा आने से हर बार सही होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। अच्छा, इसमें कंसेप्ट ये कहता है कि सर अगर मैं राइट हैंड लिमिट की बात करूं, राइट हैंड लिमिट और f of zero plus limit, लिखने का स्टाइल देखना बस, शुरू में तो आपको स्टाइल देखना चाहिए, जीरो प्लस फंक्शन की value one upon x square. अच्छा इसको लिखना कैसे, अच्छा इसको ऐसे लिखना है भाई, limit h tends to zero, हाँ a plus h, a zero है यार, ए जीरो है, जीरो प्लस एच और फंक्शन का होल स्क्वायर। अच्छा फिर से एक step, limit h tends to zero one upon h square, सही है, h tends to zero put करो, वन बाई जीरो का स्क्वायर, तो इन्फाइनाइट, ठीक है, ओके। लेफ्ट हैंड लिमिट देखना, स्टाइल देख लो बस बार बार, f of zero minus sir, फिर limit x tends to zero minus sir one upon x square, हाँ ठीक है, limit h tends to zero, हम्म, और सर ए माइनस एच होता है, ए मतलब सर जीरो है सर, वो पॉइंट पॉइंट जीरो है, जीरो माइनस एच, इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अगला स्टेप जीरो माइनस एच कितना होता है सर, माइनस एच, उसका होल स्क्वायर करो, limit h tends to zero sir one upon h square आ गया, कैसे सर माइनस एच का होल स्क्वायर किया ना तो वन अपॉन एच स्क्वायर आ गया, h tends to zero put करो sir one upon zero sir infinite. अच्छा तो दोनों सेम आ गए सर, ये तो F zero plus equal to f zero minus, और एफ जीरो प्लस मतलब right hand limit equal to left hand limit, ये तो बराबर आ गया। इसका मतलब सर लिमिट एग्जिस्ट करेगा। और लिमिट का आंसर क्या होगा? अगर मैं बोलूँ इस फंक्शंस की वैल्यू, इस फंक्शंस की वैल्यू क्या होगी, x tends to zero one upon x square, इस फंक्शंस की वैल्यू। अब आप बोल सकते हो इस फंक्शन की वैल्यू राइट हैंड लिमिट या लेफ्ट हैंड लिमिट कुछ भी पुट कर लो, कुछ भी पुट कर लो, और आंसर will be infinite. और इस बार आंसर सही है, इस बार आंसर सही है, कुछ भी पुट कर लो, राइट और लेफ्ट दोनों तो बराबर ही, answer will be infinite. Okay, अच्छा इस फंक्शन की वैल्यू कितनी है, मतलब अगर मैं बोलूं एफ ऑफ जीरो कितनी है, मतलब फंक्शनल वैल्यू कितनी है। अच्छा फंक्शनल वैल्यू भी, भी यहाँ पे एफ ऑफ जीरो जब हम बोलते हैं, इसमें लिमिट की बात नहीं है, सीधे फंक्शन की वैल्यू है ये, the functional value at x equal to zero, direct limit की बात नहीं कर रहा हूँ, the one by zero square. इसका मतलब है यहाँ फंक्शनल वैल्यू भी इनफाइनाइट है, यहाँ पे राइट हैंड लिमिट भी इनफाइनाइट है, लेफ्ट हैंड लिमिट भी इनफाइनाइट है। और पता है ऐसे वाले फंक्शन कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं। अभी तो हम कंटिन्यूटी वगैरह सब पढ़ने वाले हैं ना, मतलब अब तो चालू हुआ है स्टोरी, तो पता है ऐसे फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं। इसका मतलब कंफर्म है कि वन बाई एक्स स्क्वायर जो हो रहा होगा वो कंटिन्यूअस फंक्शन हो रहा होगा। ये देखो कंटिन्यूअस फंक्शन है। अच्छा कोई लगेगा सर कैसे कंटिन्यूअस सर, वो तो अलग अलग दिख रहा है। नहीं नहीं नहीं, डिपेंड करता है ना कि आप कैसे फिगर ड्रॉ कर रहे हैं। अब मैं इनफाइनाइट तो सबसे हाई वैल्यू है, इनफाइनाइट सबसे हाई वैल्यू, और मैं बोल रहा हूँ कि f of x equal to one by x square है। अब एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट है आपके पास, अब आपको पुट करना, आप इसको इनफाइनाइट बोल दो तो ये वाला पॉइंट सेम रहेगा, जो इनफाइनाइट वाला पॉइंट दिख रहा है, ये इनफाइनाइट वैल्यू है, दिस वन, ये the even function, this infinite value, ये देखो infinite value, this infinite value. अब ये इनफाइनाइट वैल्यू है तो पता क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सर ये जो इस साइड से आप गए ये लेफ्ट हैंड लिमिट था सर, बिल्कुल सही पकड़े हो, f zero minus sir infinite ही आएगा बिल्कुल। सर ये राइट हैंड साइड से गए, ये राइट हैंड साइड से गए, ये राइट हैंड लिमिट होता है। लेकिन क्या हर फिगर क्या आपके पास होगा? नहीं नहीं, इसलिए तो मैथ्स जरूरी होता है, नहीं तो फिर क्या है right hand limit sir f zero plus, देखो राइट साइड से देखो टूवर्ड्स इनफाइनाइट, वो तो वही इनफाइनाइट के आसपास वैल्यू। अगर मैं इस फंक्शंस की वैल्यू बोलूं जीरो पे कितना है तो, तो फंक्शंस की वैल्यू भी जीरो पे इनफाइनाइट है। अच्छा अगर ये सभी वैल्यू सेम है, पता है फंक्शन को बोलते हैं कंटिन्यूअस फंक्शन। देखो ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, continuous function one by x square. अच्छा वो अलग अलग दिखाया गया आपके पास, ये इस साइड से जा रहा है, सब इनफाइनाइट ही है, इसको मिलाना तो मिला दो, मैं मिला दिया क्योंकि मेरे को दिखाना था कि देखो इनफाइनाइट वैल्यू है, infinite that means a very high value, infinite कोई वैल्यू नहीं होती, is a very high magnitude value. वो मिला दिया, किधर गया यार, इसको मिला दिया मैं, दिस वन, ये ओके सर। इसका मतलब सर अभी तक थोड़ा बहुत कंक्लूजन निकाले तो आप ये बोलना चाह रहे हो कि जो फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, जिस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे आप लिमिट की बात कर रहे हो कि x tends to this value, x approaches to this value, उस पॉइंट पे अगर फंक्शन सर कंटिन्यूअस है तो सर लिमिट एग्जिस्ट करेगा। हाँ बिल्कुल लिमिट एग्जिस्ट करेगा, लिमिट एग्जिस्ट करेगा, और भी बातें चलेगी, लिमिट एग्जिस्ट करेगा उस जगह पे। और अगर डिसकंटिन्यूअस है तो limit does not exist. Okay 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 ठीक है। मेरे पास एक है limit x tends to zero mod x upon x, क्या आपके पास value mod x upon x है?
ठीक है सर। जब मैं मॉड एक्स अपॉन एक्स बोलता हूँ तो ज़्यादा ध्यान से, और मेरे को एक्स टेंड्स टू जीरो पे वैल्यू निकालना, किस वैल्यू निकालना है, एक्स टेंड्स टू जीरो पे वैल्यू निकालना। अच्छा लिखने का तरीका आप देखते जाओ। जब मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है सर, अभी आप जो बता रहे हैं मैं उसको दो तीन चार बार लिख रहा हूँ तो मेरे को आइडिया भी हो जा रहा है कि राइट हैंड लिमिट क्या होता है। तो मैं बोल रहा हूँ कि सर फंक्शन की वैल्यू क्या है, अच्छा एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है मॉड एक्स अपॉन एक्स, ठीक है सर, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू। राइट हैंड लिमिट का मतलब क्या होता है, एफ ऑफ, और एक्स टेंड्स टू कितना है जीरो, तो इसलिए zero plus, f of zero plus limit. लिखने का स्टाइल देख लो, अच्छा लगता है बस, एक्स जीरो प्लस, ये एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, ये एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, ठीक। चाहो तो limit h tends to zero लिखोगे, हाँ, और ए प्लस एच करोगे एक्स की जगह, तो सर यहाँ तो सर जो फंक्शन है सर तो मॉड के अंदर है, तो जीरो प्लस एच यार, ए मतलब जीरो है, जीरो प्लस एच का mod divide by zero plus h. ये देखो ध्यान से, ये देखो, सॉरी उसमें मॉड नहीं है, इसमें मॉड नहीं है, नीचे वाले में मॉड नहीं है ना, ऐसा ब्रैकेट लगा दिया, वो मॉड के अंदर। अब देखना ध्यान से, जीरो प्लस एच है तो क्या हुआ सर, जीरो प्लस एच का अगर मैं कर रहा हूँ तो एच टेंड्स टू जीरो, और जीरो प्लस एच है सर, एच तो tends to zero, zero plus h करोगे एच ही आएगा सर, ये एच आ गया सर, और डिवाइड बाई ये भी एच हो गया sir, h by h cancel out, answer is one, पता वन है ये। देखो ध्यान से, ऊपर वैल्यू आपके पास एच आ गया, नीचे का तो कोई इशू नहीं था, mod value zero plus h था तो एच बच गया, मॉड ऑफ एच एच, ठीक है। अब देखते जाना, left hand limit f of zero minus limit x tends to zero minus is the f of x. अगर मैं बोलूँ कि limit h tends to zero, zero minus h का मॉड, हाँ, और नीचे simply zero minus h bracket में। अब देखो ध्यान से कि जब मैं limit h tends to zero बोल रहा हूँ, पता है zero minus h, minus h का मॉड क्या होगा, एच ही होगा सर, मॉड है ना, और नीचे zero minus h, minus h होगा सर। अब बताओ h divide by minus h, answer कितना आ गया सर, माइनस वन आ रहा है सर, माइनस वन आ रहा है, h divide by minus h, पहले वाला एच बाई एच था, तो सर इसका तो ये मतलब हुआ कि f of zero plus is not equal to f of zero minus, बिल्कुल सही। इसका मतलब हुआ कि sir right hand limit is not equal to left hand limit, बिल्कुल। तो सर तो फिर तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करना चाहिए। इसका मतलब है कि अगर मैं बोल दूं कि limit x tends to zero mod x upon x, तो, तो डज नॉट एग्जिस्ट होगा, बिल्कुल डज नॉट एग्जिस्ट होगा, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट भाई, इसका answer limit does not exist, limit does not exist. लिखने का स्टाइल देखो बड़े ध्यान से, तो limit does not exist sir. इसका मतलब एक्स इक्वल टू जीरो पे सर ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो रहा होगा। What do you mean by limit does not exist at x equal to zero? Sir एकदम clear cut sir, this function is discontinuous at x equal to zero. What do you mean by कि ये लिमिट की जो वैल्यू वो एग्जिस्ट नहीं करेगा एक्स इक्वल टू जीरो पे? Sir hundred percent sir, this function will be discontinuous at x equal to zero. सही, हाँ।
अब ध्यान से देखो मॉड एक्स बाई एक्स का फिगर हम बना चुके हैं, मेरा lecture one, lecture two, lecture three, calculus का lecture one, lecture two, lecture three, lecture four है ना कैलकुलस का, वो लेक्चर फोर कर लेना ना। हाँ, तो इसका क्या मतलब हुआ कि मैं सब ये सब डील कर चुका हूं मैं फंक्शंस की value mod x by x, इसको सिग्नम फंक्शन बोलते हैं आपके पास, सिग्नम फंक्शन। बट इसका फिगर आपके पास अगर ध्यान देखोगे कि मॉड एक्स की वैल्यू एक्स होती है एक्स ग्रेटर देन जीरो पे आपके पास मॉड एक्स की वैल्यू, और एक्स लेस देन जीरो पे माइनस एक्स होता है। मॉड एक्स को अगर आप जानते हो तो mod x by x, mod x की प्रॉपर्टी अगर आप जानते हो तो, अगर आपको आइडिया हो कि मॉड एक्स क्या होता है, सब पता होना चाहिए यार। मेरा बस मानना यह है कि क्या आप मॉड एक्स को जानते हो? बोले यस सर। क्या होता है मॉड एक्स? सर एक्स होता है sir x greater than equal to zero पे, और माइनस एक्स होता है sir x less than zero. ये तो जब मॉड एक्स बाई एक्स लिखूंगा तो क्या होगा, मॉड एक्स बाई एक्स लिखूंगा तो sir mod x by x लिख लो सर, आप डिवाइड बाई एक्स कर लो सर, डिवाइड बाई एक्स करो तो x divide by x one sir, x greater than equal to zero पे। जैसे मैं लिखता हूँ ना तो फिर इसकी, इसकी ये, ये लिखना फिर ठीक नहीं होता है। जैसे मैं डिवाइड करने वाला पार्ट लिखा यहाँ तक तो ठीक है, उसके बाद जैसे डिवाइड करने वाला पार्ट लिखा तो डेफिनेशन में से आपको ये टर्म हटा देना चाहिए, एक्स ग्रेटर देन जीरो और minus x divide by x तो minus one for x less than zero. Sir ये हटा दिए आप, ये फंक्शन जब तक डिफाइन कर रहा था तब तक जैसे मैं डिवाइड बाय एक्स लिखा आपके पास इक्वल टू की जरूरत नहीं, बता रहा हूँ मैं, ये आपके पास लिखा, ये सिग्नम फंक्शन होता है, एक्स ग्रेटर देन जीरो पे वन और एक्स लेस देन जीरो पे minus one, this the figure, is the signum function, ये सिग्नम फंक्शन होता है। और पता है इस फंक्शन को ध्यान से देखोगे तो क्या दिख रहा है सर, ये फंक्शन दिख रहा है सर एक्स इक्वल टू जीरो पे डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है सर, बिल्कुल सही, इस फंक्शन की वैल्यू एक्स इक्वल टू जीरो पे डिसकंटिन्यूअस है। देखो जरा ध्यान से, ये, ये देखो। अब बताओ जब मैं जीरो, ये जीरो वैल्यू यहाँ पे, राइट हैंड लिमिट क्या होगा? अच्छा राइट हैंड लिमिट क्या होगा? हाँ राइट हैंड लिमिट क्या होगा? राइट हैंड लिमिट ये होगा सर, ये, ये राइट से जो आ रहे हैं सर, ये, ये राइट हैंड लिमिट होगा, मतलब जीरो के जस्ट बाद तो वन है सर। हाँ लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा? ये लेफ्ट हैंड लिमिट सर जीरो के जस्ट पहले, इसलिए तो यार मैं जीरो के जस्ट पहले ये लिख दिया। राइट हैंड लिमिट जीरो के जस्ट बाद, अच्छा जीरो के जस्ट बाद एक्स इक्वल टू जीरो के जस्ट बाद वो तो वन दिख रहा है सर, सही तो है, वन दिख रहा है। लेफ्ट हैंड लिमिट में क्या दिख रहा है सर, जीरो के जस्ट पहले तो माइनस वन दिख रहा है, हाँ माइनस वन है, इसलिए तो बोला दोनों वैल्यू अलग अलग है। This function is discontinuous function, this function is discontinuous. अच्छा एक और बात, जब मैं बोल रहा हूँ कि एक function f of x equal to mod x by x है, मॉड एक्स बाई एक्स, इसको सिग्नम एक्स भी बोलते हैं, सिग्नम एक्स भी बोलते हैं, बस सब पढ़ा चुका हूँ, सिग्नम एक्स भी बोलते हैं। जब मैं बोला कि यार इसका आंसर बताओ एक्स टेंड्स टू जीरो, हाँ मॉड एक्स बाई एक्स, तो मेरे को पता चला कि सर ये तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। अच्छा लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, ये पहला पार्ट था। अगर मैं ये बोलता क्या कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू बताओ तो क्या होता सर, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू बताओ बोलते, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू। पता है ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। अलग बात है कि आप लिमिट पढ़ रहे हो अभी, अभी मैं लिमिट पढ़ा रहा हूँ आपको। पता है किसी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की वैल्यू अगर निकालना है आपको, किसी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की वैल्यू, अभी लिमिट में आपको लिमिट में लिमिट ही निकालना रहता है, बट फिर भी मैं बता रहा हूँ किसी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की वैल्यू, लिमिट नहीं है ये, तो पता क्या होता है डिसकंटिन्यूअस पॉइंट पे अगर किसी फंक्शन की वैल्यू अगर कंटिन्यूअस है तब तो कोई बात नहीं, जीरो पुट कर दो यार। अब मैं बोल रहा हूँ कि सर जीरो के बाद पता है, जीरो के पहले पता है, पता है डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की वैल्यू क्या होती है, मोमेंटम जो भी आपके पास जिस पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस है उसके जस्ट पहले की वैल्यू और जस्ट बाद की वैल्यू का एवरेज होता है। ये पता है जस्ट बाद की वैल्यू कितना है सर, वन सर, जस्ट पहले की वैल्यू कितना है माइनस वन, एवरेज कितना हो गया सर वन और माइनस वन का जीरो, एफ जीरो का आंसर जीरो है, एफ जीरो का आंसर जीरो है, और एक्स टेंड्स टू जीरो का आंसर जो है वो डज नॉट एग्जिस्ट है, बट एफ जीरो जीरो है, कैसे निकला? अच्छा ये जो निकलता है आपके पास, अच्छा ये थोड़ा ज्यादा बात कर दिया मैं भी, इसको बोलते हैं गिब्स फेनोमिना, गिब्स फेनोमिना इससे निकलता है आपके पास। मिस्टर गिब्स बोले थे कि किसी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन की वैल्यू की अगर मैं बात करना चाहता हूं तो जस्ट पहले और जस्ट बाद की वैल्यू का एवरेज ले लेना। ये गिब्स फेनोमिना, ये किसी भी फंक्शन डिसकंटिन्यूअस फंक्शन का कंसेप्ट है ये कि डिसकंटिन्यूअस फंक्शन ऐसे निकलता है। तो एफ ऑफ जीरो का आंसर ही zero, but x tends to zero f of x का answer sir does not exist, sir limit does not exist. अच्छा एक और ये तीन एग्जांपल लिया, फोर्थ में अपने से लेता हूं एक एग्जांपल, मेरे को जस्ट लगा कि एक एग्जांपल यार, फोर्थ में अपने से तीन एग्जांपल लिया था, फोर्थ में अपने से ले लेता हूं। एफ ऑफ एक्स है sir, f of x, f of x की वैल्यू सर ये है sir one point zero for x greater than zero and zero sir x less than zero. ये, ये अब ये एफ ऑफ एक्स है, अगर पता है आपके पास, अगर आप इसको अगर थोड़ा भी जानते हो तो एक यूनिट स्टेप सिग्नल है, आप नहीं सुने होंगे तो अलग बात है, मैं पढ़ा रहा हूँ मैं। ये एफ ऑफ एक्स है, इसको यूनिट स्टेप सिग्नल भी बोलते हैं, यूनिट स्टेप फंक्शन भी बोल सकते हैं आप, मैथ्स में पढ़ रहे हो तो unit step function. X greater than zero पे इसकी वैल्यू वन, हाँ, और एक्स लेस देन जीरो पे जीरो वैल्यू है। ठीक है आपके पास एक्स ग्रेटर देन जीरो पे वन, इधर एक्स ग्रेटर देन जीरो पे वन और एक्स लेस देन जीरो पे जीरो है इस वैल्यू। इसको यूनिट स्टेप फंक्शन भी बोलते हैं, the unit step function, unit step function. अच्छा मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि अगर कोई मेरे से बोल रहा है कि सर एक फंक्शन ऐसा डिफाइंड है, अब मेरे को फाइंड करना है दो बातें, क्या दो बातें सर? पहली बातें निकालना है मेरे को कि limit x tends to zero f of x, ये आंसर बताओ आप, हाँ। और सर दूसरा आंसर बता दो सर एफ ऑफ जीरो। अच्छा आपको ये क्लियर है कि ये दोनों बातें अलग अलग है, एक, एक function value x equal to zero पे और एक लिमिट की वैल्यू है कि जब एक्स टेंड्स टू जीरो होगा तब क्या होगा। अच्छा जब मैं इसकी बात करता हूँ एक्स टेंड्स टू जीरो की, तो यहाँ पे कंसेप्ट होता है, अगर मेरे को चेक करना है तो यही पे कंसेप्ट होता है, concept of Right hand limit and left hand limit. इसका तो कोई लेना देना नहीं है लेफ्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट से, इसका लिमिट से कोई लेना देना नहीं है एफ ऑफ जीरो का। अच्छा, कंसेप्ट ऑफ राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट की हम बात करते हैं, यही हमारा होता है। अब अगर मैं बोल दूं कि सर मेरे को एफ ऑफ एक्स की वैल्यू की अगर बात करना हो, राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करना है, और क्यों ना कर दिया जाए, तो कर देता हूं मैं। जैसे सपोज करो राइट हैंड लिमिट क्या हुआ सर, राइट हैंड लिमिट जो हुआ सर वो sir f of zero plus, बिल्कुल सही। तो sir limit x tends to zero plus, हाँ एफ ऑफ एक्स सर, ठीक है sir, limit f of x तो sir h tends to zero, इस फंक्शन की वैल्यू सर, ये फंक्शंस की वैल्यू अगर मैं बोल दूं कि वैल्यू आपके पास एच टेंस टू जीरो हमारे पास एच टेंस टू जीरो है, और अगर मैं बोल दूं कि इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये f of zero a plus a की वैल्यू जीरो है तो जीरो प्लस एच, ये होता है आपके पास, ये जीरो प्लस एच, ठीक है, ओके। अब अगर जीरो प्लस एच बोल रहा हूँ तो जैसे मैं बोल रहा हूँ आपके पास जीरो प्लस एच, तो एफ ऑफ एच की वैल्यू और एच टेंस टू जीरो है, तो जीरो के जस्ट बाद वाली वैल्यू, इसका ये मतलब हो तो एफ जीरो प्लस लिखा, जीरो के जस्ट बाद वाली वैल्यू, इसका मतलब ये फंक्शंस की वैल्यू आपके पास है जीरो के जस्ट बाद वाली value, is the right hand, so is the answer is one, constant value है ना, इज द वन, तो वन है सर, जीरो के जस्ट बाद, एक्स ग्रेटर देन जीरो पे है वो, तो ये राइट हैंड लिमिट जो होगा आपके पास ये होगा। अच्छा लेफ्ट हैंड लिमिट लिखूं तो मैं अच्छा डायरेक्ट भी लिख सकता था एफ ऑफ जीरो माइनस कितना और f of zero plus, but मैं चाहता हूँ लिखने का स्टाइल में बस आपके साथ ठीक रखूं, तो मैं बार बार लिख रहा हूँ, आपको ऑब्जेक्टिव पेपर में जरूरत नहीं पड़ती इतनी, मेरे को भी पता है बात, बट फिर भी जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो मेरे को लगता है कि मेरे स्टूडेंट का बहुत अच्छा स्टाइल हो। एच टेंस टू जीरो है और f of zero minus h, ये इसका मतलब है जीरो माइनस, जीरो के जस्ट पहले, पता है जीरो के जस्ट पहले कितनी वैल्यू है, ये जीरो के जस्ट पहले सर जीरो है सर, इसको बोलते हैं ये जीरो, ये जीरो है, ये जीरो के जस्ट पहले, इसको बोलते हैं left hand, f of zero minus, और इसी को बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, जिस पॉइंट पे निकाल रहे हो उसके लेफ्ट की बात, ये sir right hand limit sir, right hand limit, और ये है एफ ऑफ जीरो प्लस, कितनी वैल्यू है जीरो के जस्ट बाद, वन सर, जीरो के जस्ट पहले जीरो सर, ये दोनों तो अलग अलग हो गया, हाँ ये दोनों अलग अलग हो गया, इसका मतलब क्या हो गया सर, इसका मतलब है f of zero plus is not equal to f of zero minus, बिल्कुल सही है, मतलब sir right hand limit is not equal to left hand limit, बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब sir limit does not exist, बिल्कुल limit does not exist, limit exist नहीं करेगा इस फंक्शन का। तो जो पहला पार्ट था कि x tends to zero f of x की वैल्यू क्या है, तो limit does not exist, limit exist नहीं करेगा। और वैसे भी सोचो ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है भाई साहब, ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है क्योंकि फिगर आपको पता है, तो जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होता है उस पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता। This function is discontinuous function at x equal to zero, x equal to zero पर डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। अच्छा, लेकिन अगर मेरे को एफ ऑफ जीरो निकालना होता तो, अच्छा एफ ऑफ जीरो अगर आपको निकालना होता कि एफ ऑफ जीरो क्या होगा, एफ ऑफ जीरो क्या होगा, तो एफ ऑफ जीरो, और आपको पता है कि function is discontinuous at x equal to zero, function is discontinuous at x equal to zero, तो एफ ऑफ जीरो क्या होगा, from the Gibbs phenomena, Average value, left hand limit और राइट हैंड लिमिट का एवरेज वैल्यू। अगर ध्यान से देखा तो ये क्या है sir, right hand limit plus left hand limit का एवरेज वैल्यू होता है सर। अच्छा क्या था right hand limit sir? One था सर। लेफ्ट हैंड लिमिट कितना था? जीरो। पता आंसर कितना है? आंसर वन बाई टू है। इसका मतलब है एफ ऑफ जीरो का आंसर वन बाई टू है। और ये आपको कहीं नहीं दिख रहा है कि वन बाई टू कहाँ था फिगर में या उस एक्सप्रेशन में। फिगर में ना वन बाई टू कहीं पे है ना यहाँ पे कोई वन बाई टू है, बट एफ ऑफ जीरो का आंसर वन बाई टू है। पता है आपके पास ये गिब्स, मिस्टर गिब्स दिए थे ये वाला कंसेप्ट कि किसी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन पे कोई अगर फंक्शनल वैल्यू निकालना है तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट का एवरेज कर दो, और this the this is related with the limit. तो लिमिट एक अलग बात है और फंक्शनल वैल्यू अलग बात है। ले लिए अपन। अच्छा अब देखना ध्यान से, अब मैं बोल रहा हूं कि अच्छा पता है, अब अब मैं वापस आता हूं किस बात पे, वापस उस बात पे आता हूं कि यार मैं एक जगह पे दो पेजेस छोड़ दिया था। क्या दो पेजेस छोड़ दिया था? कंटिन्यूटी का कंसेप्ट क्या होता है? अच्छा कंटिन्यूटी अभी मैं बढ़ा नहीं रहा हूं, लेकिन जब बात हो रही लिमिट की तो कंटिन्यूटी की बात कर देता हूं दो मिनट, ठीक है। क्या होता है कंटिन्यूटी की वैल्यू? किसी भी फंक्शन को आप कंटिन्यूअस कब बोलते हो? जब उस फंक्शन की value left hand limit, right hand limit और उस फंक्शनल वैल्यू, ये लिमिट की बात हो रही है, फंक्शनल वैल्यू, अगर ये सब कुछ सेम है और उसकी वैल्यू किसी फाइनाइट वैल्यू के बराबर है, कोई फाइनाइट वैल्यू होगी और एफ ऑफ, ये फंक्शनल वैल्यू है, this the functional value, the functional value, the functional value. अच्छा functional value, left hand limit, right hand limit, all are equal, that means this function is continuous. जो मैं पहला एग्जांपल था, जो मेरा पहला एग्जांपल था, इस कंटिन्यूअस फंक्शन होगा, पता है कंटिन्यूअस होगा अगर ये सब कुछ है तो, और अगर ये सब बराबर नहीं है तो फिर कंटिन्यूअस नहीं होगा। अब देखना ध्यान से, पहले वाले में अगर पहले वाले में अगर आप ध्यान से देख रहे हो कि x इक्वल टू ए पे आपके पास क्या है, तो x इक्वल टू ए पे फोर दिख रहा है। इसका मतलब पता है आपके पास, ध्यान देखना, ये ए पॉइंट है, ए पॉइंट पे देखो आपके पास ये पूरा का पूरा मिल रहा है, इस द कंटिन्यूअस फंक्शन है। पता अगर मैं बोलूँ कि यार इस जगह पे क्या है, ये आपके पास क्या है, ये क्या हो गया आपके पास, ये हो गया सर लेफ्ट हैंड लिमिट, बिल्कुल सही, ये अप्रोचेस टू फोर है वैल्यू वाइज, और x इक्वल टू ए पे ये हो गया राइट हैंड लिमिट। आपको दिख रहा होगा लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट सेम है, वैल्यू सेम ही यार, फोर वैल्यू है, इज द फोर, और फंक्शनल की वैल्यू कितना है, f of a x equal to f a four sir, सभी वैल्यू सेम है। इसका मतलब है ये जो पहला आपको फिगर दिख रहा है, this f of x is continuous function, पता है कंटिन्यूअस फंक्शन, ये कंटिन्यूअस फंक्शन, पता है पहला वाला, this the continuous function. अब देखना ध्यान से क्या किया। अच्छा अगर मैं बोल्ड कर, बोल्ड अगर कर दिया, पूरा डार्क सर्कल कर दिया, इसका मतलब है ये वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है फोर पे, और जो आपके पास अगर ये इसके फॉर्म में, मतलब ये कंप्लीट नहीं है, इसका मतलब इस पॉइंट पे इस वाली लाइन के लिए पॉइंट एग्जिस्ट नहीं है, ये इंक्लूड नहीं है, ये इंक्लूड है, ये इंक्लूड नहीं है, एक्सक्लूड है। अच्छा अब ध्यान देखना, अब अगर मैं देखूं कि यार यहाँ पे वैल्यू कितनी है, इस जगह पे अगर मैं वैल्यू देखूं कि आपके पास वैल्यू कितनी दिख रही है आपके पास इस जगह पे, ध्यान देखना। अब मैं अगर बोलूं कि क्या वैल्यू है लेफ्ट हैंड लिमिट की, अगर मैं बोलूं कि लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू बताओगे क्या सर? हाँ बता देंगे। ये देखो लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू ये है, this is the left hand limit. पता है क्या वैल्यू है लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू? लेफ्ट हैंड लिमिट की value sir x equal to a पे, तो इसका मतलब है कि सर इस जगह पे लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितना है, एफ ऑफ ए माइनस की वैल्यू कितना है, लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू सर ये सर लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए फोर सर, फोर। अच्छा राइट हैंड लिमिट की वैल्यू कितना है, राइट हैंड लिमिट मतलब इसकी जज्बात x equal to a plus, yes sir कितनी वैल्यू है ये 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 फिगर देखो, ये राइट हैंड लिमिट है, इस ए के जज्बात वाले से, ये राइट हैंड लिमिट, ये लेफ्ट हैंड लिमिट, ए के लेफ्ट वाले से, ये वाली वैल्यू यहाँ पे जा रहा है, ये वाली वैल्यू यहाँ जा रहा है, कितना है सर? टू है सर, टू। देखो ध्यान से, सही तो बराबर नहीं आ रहा, क्यों बराबर आएंगे? ये फंक्शन ये है, ये फंक्शन ये है, देखो ध्यान से, इसका मतलब सर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो सर बराबर ही नहीं है सर। जब ये बराबर नहीं है तो बात तो वैसे भी खत्म हो गई, कोई फंक्शन डिसकंटिन्यूअस ही होगा। बट फिर भी ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। अगर मैं बोलूँ कि ये फंक्शन क्या है, तो बोले सर डिसकंटिन्यूअस है, बिल्कुल सही। तो हम तो पहले भी बता चुके हैं कि जो फंक्शन कंटिन्यूअस होगा उसमें लेफ्ट और राइट हैंड लिमिट सेम होता है, जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होगा उसमें लेफ्ट और राइट लिमिट सेम होता ही नहीं है। अच्छा एक और बात, x इक्वल टू ए पे क्या फंक्शनल वैल्यू क्या है सर? एफ ऑफ ए कितना है सर? ये फंक्शनल वैल्यू, इसका लिमिट से कोई लेना देना नहीं। कितना दिख रहा है सर? ये फोर सर, ये फोर, ये तो वैल्यू इंक्लूडेड नहीं है ना यार, इस लाइन पे देखो इंक्लूडेड वैल्यू क्या है, फोर सर, फोर। ये देखो ध्यान से, इसका मतलब है left hand limit right hand limit both are not equal, इसका मतलब फंक्शन डिसकंटिन्यूअस फंक्शन और एफ ऑफ ए की वैल्यू फोर है, फंक्शनल वैल्यू फोर है बट लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। इसका मतलब है एक्स इक्वल टू ए पे लिमिट एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा, बट फंक्शनल वैल्यू कितनी है, फोर है। इसमें फंक्शनल वैल्यू कितनी है, फोर, और लिमिट भी एग्जिस्ट करेगा, लिमिट की वैल्यू भी फोर, फंक्शनल वैल्यू भी four, function is continuous function. Okay अब देखना ध्यान से, इस जगह पे देखना। अच्छा अच्छा आपके पास लिया हूं, ये मैं सर्च करके लिया, गूगल सर्च से लिया, इसका मतलब बहुत सारे लोग इस टाइप की चीज़ें, कलर थोड़ा मैं अपने से कर दिया, इस टाइप की चीज़ें लोग यूज करते होंगे, आईआईटी वाले लोग भी। ये आपके पास लेफ्ट हैंड लिमिट है और ये हमारे पास राइट हैंड लिमिट है। ओके बताओ लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितनी होगी, ध्यान रखना सर, लेफ्ट हैंड लिमिट की value f of a minus sir, ढूंढो यार ए के पहले, ए के पहले फंक्शन, ये फिगर है सर, ये कितना है four sir. Okay right hand limit बताओ sir, right hand limit sir मतलब f of a plus sir, वो कितना, ये सर, ये the right hand limit sir कितना, ये कितना सर, ये टू सर। अब आपको ये नहीं सोचना है कि सर फोर कैसे हो गया, फोर तो इंक्लूडेड नहीं है। अरे अप्रोचेस टू फोर है भाई, थ्री पॉइंट नाइन नाइन ही तो लिखोगे आप, लिमिट कर रहे हो ना आप, थ्री पॉइंट नाइन नाइन ही तो लिखोगे, फोर इंक्लूडेड नहीं है तो। अरे फोर के पास तो है ना थ्री पॉइंट नाइन नाइन, या यहाँ पे टू के पास तो है वन पॉइंट नाइन नाइन, ये देयर इज नो इशू। तो सर तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। हाँ right hand limit left hand limit not equal to right hand limit, तो फंक्शंस क्या हुआ सर, तो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन हो गया, बिल्कुल सही डिसकंटिन्यूअस फंक्शन।
डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। अच्छा, अगर मैं फंक्शनल वैल्यू बोलूं तो, फंक्शनल वैल्यू बोलूं तो एफ ऑफ ए की वैल्यू क्या होगी? एफ ऑफ ए की वैल्यू यार नॉट डिफाइंड है, अनडिफाइंड वैल्यू। क्यों अनडिफाइंड वैल्यू? कहाँ दिख रहा है आपको कोई वैल्यू है? अरे कहाँ वैल्यू दिख रहा है? इक्वल टू ए पे तो कोई वैल्यू नहीं है ना आपके पास। अप्रोचेस से क्या करना लेता है, इसको थोड़ी अप्रोच करना है, ये तो एक फंक्शनल वैल्यू है अनडिफाइंड। तो फंक्शनल वैल्यू अनडिफाइंड है क्योंकि एक्स इक्वल टू ए पे कोई वैल्यू नहीं पता अपने को, इज द अनडिफाइंड वैल्यू। और राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट सेम आपके पास नहीं है, फंक्शन डिसकंटिन्यूअस। अच्छा, डिसकंटिन्यूअस फंक्शंस का इस बात से कोई लेना देना नहीं कि ये, ये फंक्शनल वैल्यू डिफाइंड है कि अनडिफाइंड है, ये डिफाइंड हो चाहे अनडिफाइंड। देखो अब अनडिफाइंड है, डिसकंटिन्यूअस है। थोड़ी देर पहले अगेन अनडिफाइंड था लेकिन वैल्यू फंक्शनल वैल्यू 4 थी। तो फंक्शनल वैल्यू की वैल्यू डिफाइंड हो चाहे अनडिफाइंड हो, फंक्शन कंटिन्यूअस भी हो सकता है, डिसकंटिन्यूअस भी हो सकता है। इसके, इसके लिए इशू नहीं करना कि डिसकंटिन्यूअस फंक्शन इसका मतलब फंक्शन वैल्यू डिफाइंड नहीं होगी। डिसकंटिन्यूअस फंक्शन में फंक्शनल वैल्यू डिफाइंड भी हो सकती है और नॉट डिफाइंड भी हो सकती है। अब देखना एक और चीज, ये देखो आपके पास ये left hand limit, yes sir, ये राइट हैंड लिमिट, बिल्कुल सर। अब बताओ left hand limit equal to क्या हो गया सर? लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब sir f of a minus कितना है बताओ सर? ये है सर 2, बिल्कुल सही। राइट हैंड लिमिट बताओ sir, right hand limit sir a plus sir, वो कितना है सर? 2 सर। तो बराबर हुआ कि नहीं? हाँ सर बराबर हुआ। Left hand limit is equal to right hand limit. मतलब अगर मैं इस क्वेश्चन में limit x tends to a बोलता और एफ ऑफ एक्स होता तो राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट सेम है, हाँ। और आंसर क्या होता? कोई भी लिख लो इसमें से, 2 आंसर सर। अच्छा अब ध्यान से देखो, एफ ऑफ ए कितना होगा, इस फंक्शन की वैल्यू, फंक्शन की वैल्यू एफ ऑफ ए कितना होगा sir? F of a, f of a तो 4 है सर। तो पता है आपके पास क्या हो रहा है? एफ ऑफ ए तो 4 है, दिख रहा है आपको? इसका मतलब है कि left hand limit, right hand limit और ये फंक्शन तीनों बराबर नहीं है। तो इस फंक्शन को हम कंटिन्यूअस नहीं बोल सकते, पूरा का पूरा ये फंक्शन देखो डिसकंटिन्यूअस भी है 2 से लेके 4 के बीच में, तो this function is not continuous. तीनों वैल्यू सेम होना चाहिए तभी फंक्शन कंटिन्यूअस होता है। तो इसको भी मैं कंटिन्यूअस नहीं बोलूंगा, इसको भी डिसकंटिन्यूअस बोलूंगा। सर कैसे सर, ये दोनों तो सर लिमिट सेम है। नहीं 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 नहीं, अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो left hand limit equal to right hand limit होगा, लेकिन अगर left hand limit equal to right hand limit है तो फंक्शन कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस भी हो सकता है। 99% में तो कंटिन्यूअस होता है, 1% में डिसकंटिन्यूअस भी हो सकता है, जबकि दोनों सेम है। अच्छा, दो अलग अलग बातें हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट का सेम होना मतलब ये फंक्शन की गारंटी नहीं देता कंटिन्यूअस की, 99% देता है। लेकिन अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो ये हर बात की गारंटी देता है कि लिमिट विल एग्जिस्ट। अब देखो दोनों सेम है, limit will exist yes, but functional value 4 है, फंक्शन की वैल्यू को तीनों सेम नहीं है, तीनों सेम नहीं है, तो ये फंक्शन आपके पास डिसकंटिन्यूअस है, द डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। अच्छा, हम क्या लिखे थे, कंटिन्यूअस फंक्शन की प्रॉपर्टी क्या होती है? हम बोले थे कोई भी फंक्शन को कंटिन्यूअस तब बोलते हैं जब left hand limit, right hand limit और फंक्शनल वैल्यू तीनों सेम होती है और फाइनाइट वैल्यू के बराबर होती है, तभी हम कंटिन्यूअस बोलते हैं। और ऐसा सिर्फ पहले फिगर में था, इस द फिगर है, तीनों, तीनों चीजें बराबर थी, फंक्शनल वैल्यू, लेफ्ट और राइट हैंड लिमिट सब बराबर था, इसको हम बोलते हैं आपके पास कंटिन्यूअस फंक्शन, बाकी सब डिसकंटिन्यूअस फंक्शन थे, इसलिए कुछ एग्जांपल दिया।
इतना आपको दिखा? यस सर। इसका मतलब है कि एक फंक्शनल वैल्यू और राइट हैंड और और लेफ्ट हैंड लिमिट का कोई लेना देना नहीं है। एक फंक्शनल वैल्यू डिफरेंट कंसेप्ट है, किसी फंक्शंस की वैल्यू अगर आपके पास डिफाइंड है तो यस, नॉट डिफाइंड है तो नॉट। और अगर जब मैं लिमिट की बात करता हूं, concept of limit is different thing और functional value is different thing. Okay, हाँ, बट अगर सर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो भाई साहब सब सेम, सब सेम। ओके, ठीक है, इसलिए बताया। और अभी हम कंटिन्यूटी नहीं पढ़ रहे थे, लेकिन जस्ट मैं एग्जांपल ले लिया, मैं इस जगह पे एग्जांपल लेके आया कि जस्ट आपको अच्छा लगे, आपको आइडिया रहे थोड़ा सोचने का, समझने का, देखने का, कुछ बातें आपको क्लियर है, इतनी बातें मैं बता रहा था आपको। अब सोचो एग्जाम्पल आपके पास वो फोर था, फिफ्थ हो गया एग्जाम्पल, लेकिन ठीक है, अब नंबरिंग ऐसा है तो एग्जाम्पल फोर में एक्स टेंड्स टू जीरो है। अगर मैं बोलूँ कि एक्स टेंड्स टू जीरो है सर आपके पास, तो क्या करें, एक्स टेंड्स टू जीरो है तो ठीक है, एक्स टेंड्स टू जीरो। अब ध्यान से देखना, जब मैं एक्स टेंड्स टू जीरो बोलता हूँ, ये एक्स टेंड्स टू जीरो जब जीरो बोलता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि राइट हैंड लिमिट को कैसे लिखोगे। अच्छा, राइट हैंड लिमिट तो हमको पता ही है सर, फंक्शन की वैल्यू सर जीरो प्लस पे, या फिर लिमिट एक्स की वैल्यू जीरो है ना तो जीरो प्लस लिख देता हूँ, और फंक्शन की वैल्यू एफ ऑफ एक्स या साइन वन बाई एक्स है, इट्स ओके। ये जो मैं लिखता हूँ limit h tends to zero, this one is very good, limit h tends to zero sine one by x है और एक्स की जगह ए प्लस एच, ए की जगह जीरो है, a plus h actually zero plus h. अच्छा फिर से लिखो इसको sir, limit h tends to zero sine one by h, sine one by h. अच्छा h tends to zero put किया तो h tends to zero put कर दो sir, sine one by zero, sir sine infinite, sine infinite को पता है इसको बोलते हैं ऑसिलेटरी वैल्यू। ऑसिलेटरी वैल्यू इसलिए बोलते हैं क्योंकि साइन की वैल्यू जो होती है ना, साइन की, साइन फंक्शंस की वैल्यू वो माइनस वन से वन होती है। इसका मतलब है कि अगर मैं साइन फंक्शंस की बात करूं, एक साइन फंक्शंस की बात करूं, पता है आपके पास इसका रेंज कितना होता है, एक साइन फंक्शन का range minus one to one, close boundary दोनों इंक्लूडेड है, minus one to one. Cosine function का भी ऐसे रेंज होता है, कॉस फंक्शन का भी रेंज, डोमेन नहीं बोल रहा, डोमेन तो माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट पुट कर सकते हो, रेंज उस फंक्शन की वैल्यू का range minus one to one, this one. तो पता है साइन इनफाइनाइट की वैल्यू, इसका मतलब है आप, आप इसका, इसका रेंज माइनस वन से वन के, वन के बीच में होता है, तो आप ये बता नहीं सकते, डिफाइंड नहीं है, इसको बोलते हैं ऑसिलेटरी वैल्यू। ये ऑसिलेटरी वैल्यू आपके पास, इसका मतलब है राइट हैंड लिमिट आपके पास ऑसिलेटरी वैल्यू आ गया, राइट हैंड लिमिट क्या आ गया आपके पास, ऑसिलेटरी वैल्यू आ गया, ऑसिलेटरी वैल्यू आ गया आपके पास, ध्यान देखो right hand limit oscillatory value हो गया। अच्छा एक भी लिमिट अगर ऑसिलेटरी आ गया, this the oscillatory behaviour, तो ऑसिलेटरी नेचर। और एक भी अगर ऑसिलेटरी, क्योंकि साइन के फॉर्म में आ गया, तो जब भी आपके पास साइन इनफाइनाइट आ जाए, इसका मतलब साइन इनफाइनाइट या कोसाइन इनफाइनाइट आ जाए आपके पास, दिस ऑसिलेटरी नेचर, और एक भी राइट हैंड लिमिट या लेफ्ट हैंड लिमिट आ गया तो फिर आप बोल सकते हो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। फिर आप बोल सकते हो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक है, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, फिर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। अच्छा सेम अगर मेरे को लिखना होता लेफ्ट हैंड लिमिट, वैसे तो पहले बोल दिया कि हम लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा, कैसे लिखते हैं आपको पता है, f of zero minus, yes sir, limit x tends to zero minus, लिखने का स्टाइल बार बार लिख रहा हूं मैं, f of x limit h tends to zero sine one by zero minus h, ये जीरो माइनस एच। तो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता, बाहर माइनस आ जाता क्योंकि sine minus one by h है तो क्या आ जाता, limit h tends to zero और ये आ जाता minus sine one by h. तो एच टेंड्स टू जीरो जब मैं पुट करता तो माइनस साइन इनफाइनाइट आता। तो आप ये मत सोचो कि सर वो साइन इनफाइनाइट था, माइनस साइन इनफाइनाइट था, both are not equal, oscillatory nature, sine infinite हो साइन माइनस इनफाइनाइट हो, क्या फर्क पड़ता है, तो ऑसिलेटरी नेचर। तो अभी आप ये नहीं बोल सकते कि सर ये दोनों वैल्यू अलग अलग है इसलिए सर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा, माइनस साइन इनफाइनाइट है सर वो साइन इनफाइनाइट था, ऐसा बोला नहीं जाता, ये बड़ा अजीब लगेगा। ऐसा किसी को बोलना है तो बोल दे, लेकिन ऐसा बोला नहीं जाता, क्योंकि एक भी वैल्यू अगर ऑसिलेटरी नेचर में आ गया तो फिर लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, तो इसका लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। अगर आप ऐसा बोल रहे हो कि ये दोनों बराबर नहीं है इसलिए लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा, अगर आप ऐसा बोल रहे हो तो फिर आप एक जगह फंस जाओगे। कहाँ फंस जाओगे? अगर आप इसको ऐसा बोल रहे हो कि लिमिट एग्जिस्ट क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि सर वो साइन इनफाइनाइट है, माइनस साइन इनफाइनाइट आ रहा है, तो आप यहाँ फंस जाओगे। कॉस वन बाई एक्स लिखा, आप क्या होगा बताओ, राइट हैंड लिमिट क्या होगा सर? राइट हैंड लिमिट तो sir f of zero plus होता है। अच्छा फिर सर आप बोलते हो कि limit x tends to zero plus लिखो आप, हाँ, फिर sir cos one by x, हाँ, फिर सर फिर आप एच बोलते हो, एच लिखो limit h tends to zero, हाँ, फिर cos one by zero plus h, sir cos one by h बचेगा, कॉस वन बाई एच बचेगा, limit h tends to zero cos one by h बचेगा, फिर cos one by h h tends to zero तो कॉस इनफाइनाइट आ जाएगा। तो आप बोलोगे सर ये तो ऑसिलेटरी नेचर है। अच्छा अगर आप लेफ्ट हैंड लिमिट लिखोगे, लेफ्ट हैंड लिमिट, और आप बोलोगे f of zero minus, f of zero minus और limit x tends to zero minus is a cos one by x. ध्यान देखना मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, limit h tends to zero, left hand limit की बात चल रही है, कॉस ए माइनस एच तो कॉस जीरो माइनस एच। अच्छा ये आ गया limit h tends to zero और cos minus one by h, लेकिन आपको पता है cos minus theta cos theta होता है, तो फाइनली आंसर कितना आ गया sir, limit h tends to zero cos one by h आ गया, और कॉस वन बाई एच में जैसे आप पुट किए तो कॉस इनफाइनाइट आ गया। तो आप बोलोगे सर वो भी कॉस इनफाइनाइट, ये भी cos infinite, both are same. तो आप ये नहीं बोल सकते क्या, आप ये नहीं बोल सकते कि sir left hand limit equal to right hand limit equal to cos infinite आ गया सर और लिमिट एग्जिस्ट करेगा। ये सच बात है कि ऐसा आया, ये सच बात है कि ऐसा आया, ये सच बात है कि ऐसा आया, तो आप बोलोगे कि लिमिट एग्जिस्ट करेगा। नो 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 नो, एक भी वैल्यू अगर ऑसिलेटरी बिहेवियर हुआ तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। इसलिए ये बोलना ठीक नहीं है कि बराबर है इसलिए लिमिट एग्जिस्ट करेगा और यहां बराबर नहीं था इसलिए लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। एक भी राइट या लेफ्ट में से ऑसिलेटरी नेचर आ गया तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। ये पॉइंट कहां बताया था मैं, जैसे क्लास स्टार्ट किया था, दिखाता हूं आपको। जैसे मैं आज की क्लास स्टार्ट किया तो मैं एक जगह पॉइंट बताया था कि लेटर अपन डिस्कस करेंगे इस पॉइंट को। कहां डिस्कस करेंगे बोला था मैं, इस जगह पर डिस्कस करेंगे, दिखाता हूं मैं आपको। ये देखो, if left hand limit, if left hand limit और राइट हैंड लिमिट, कोई भी एक या दोनों, कोई भी एक या दोनों oscillatory, then limit does not exist at x equal to a. कोई भी एक या दोनों, then limit does not exist. इसका मतलब क्या था सर, इसका मतलब था, अब समझ आ रहा सर, इसका मतलब था क्या सर, साइन इनफाइनाइट और कॉस इनफाइनाइट ये नहीं होना चाहिए सर, बिल्कुल सही बात, ये नहीं होना चाहिए, ऑसिलेटरी नेचर। ओके ठीक है, चलो तो वो पॉइंट भी क्लियर हो गया अपना, जो शुरू में पहले जब अपन जैसे स्टार्ट किए थे क्लास जब बोले थे तो वो पॉइंट भी क्लियर हो गया नहीं। अब देखो आपके पास gate 2023 आईआईटी कानपुर का क्वेश्चन, आईआईटी कानपुर का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमारा एक बोल, ये 2023 का क्वेश्चन बोले कि limit x tends to zero f of x की वैल्यू बताओ, और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, x sine one by x, बताओ क्या वैल्यू होगी करके, जीरो है, वन है, इनफाइनाइट हो, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। देखो ध्यान से, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट है। अच्छा, जैसे ही ऑप्शन में लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट दिया रहता है तो फिर आपको चेक करना है कि सच में लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट दिया था ऑप्शन में, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट दिया था आपके पास, ठीक है। क्या लगता है आपके पास सर, मैं तो बोल रहा हूँ सर पढ़ने के बाद तो मेरा ये सोचना है जितना मैं पढ़ लिया उसके अकॉर्डिंग क्या कि sir limit sir x tends to zero है सर, और sir limit x tends to zero है, एफ ऑफ एक्स है, और x tends to zero put करूंगा तो सर जीरो आ जाएगा, और सर साइन इनफाइनाइट आ जाएगा सर, और साइन इनफाइनाइट तो ऑसिलेटरी नेचर होता है, ऑसिलेटरी नेचर, इसलिए sir limit does not exist होना चाहिए सर, ये आंसर।
मैं बोल रहा हूँ कि नहीं नहीं नहीं, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है। अरे बहुत जल्दबाजी में आप रहते हो इसलिए रॉन्ग। कुछ पढ़ लिए, कुछ जान लिए और समझने की कोशिश नहीं कर रहे। कहाँ आंसर साइन इन्फाइनाइट है सर आया तो, अरे भैया जीरो का मल्टीप्लाई है साइन इन्फाइनाइट में, कहाँ जीरो आंसर आपको दिख गया? जीरो का मल्टीप्लाई है साइन इन्फाइनाइट में, कहाँ आपको दिख गया ऐसा? ठीक है, इसका मतलब ये आंसर गलत। इतनी जल्द अगर ये जीरो नहीं होता सिर्फ साइन इन्फाइनाइट, आंसर बिल्कुल डी होता। ठीक है, ध्यान से देखना। अच्छा, अगर ऑप्शन में लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट लिखा है तो हमारा थॉट प्रोसेस कैसे होगा सर? थॉट प्रोसेस सर ऐसा कर लेते हैं सर, क्या सर राइट हैंड लिमिट लिख लेते हैं सर अपन ऐसा, हाँ राइट हैंड लिमिट लिख लेते हैं, पसंद है ना आपको ऐसा लिखना, एफ जीरो प्लस लिख लो, ये लिख लो लिमिट। इस इत, इतने पोर्शन को जब आप एग्जाम में हो तब आप हटा सकते हो इतने पोर्शन को कि सर एफ ऑफ एक्स है और ये limit h tends to zero, ये लिखना ध्यान से, h tends to zero, x की जगह जीरो प्लस एच और sine one by zero plus h, ये पता कितना आ गया, limit h tends to zero, ये कितना आ गया सर, ये h sine one by h आ गया ये। अब जब जीरो पुट कर रहा हूँ तो ये कितना आ रहा पता है आपके पास, ये जीरो और साइन वन बाई एच आ रहा है। अब आपको लग रहा होगा कि sir zero into sine infinite आ रहा है, और पता है रिजल्ट विल बी जीरो। पता वाई, क्यों आपके पास, क्यों? बिकॉज साइन की वैल्यू जो होती है, साइन फंक्शंस की वैल्यू, अगर कोई भी साइन फंक्शंस की वैल्यू है वो माइनस वन से लेके वन तक होती है साइन फंक्शंस की वैल्यू। साइन कोई भी वैल्यू आपके पास, साइन वाई हो या कुछ भी वैल्यू एच, ये बाउंडेड होता है between minus one to one, इसका रेंज यही है, इधर रेंज। तो साइन का अगर किसी से मल्टीप्लाई हो रहा है, range is minus one to one, ये अब देखना समझना, इसका मतलब है सर कि आप बोल रहे हो कि सर जीरो मल्टीप्लाई होगा सर ये माइनस वन टू वन, हाँ जीरो मल्टीप्लाई होगा किसी भी फाइनाइट वैल्यू में, माइनस वन से वन के बीच की कोई भी वैल्यू ले लो, इज द फाइनाइट वैल्यू. जब जीरो मल्टीप्लाई होता है किसी भी फाइनाइट वैल्यू में तो आंसर जीरो होता है। लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू ये है, मतलब राइट हैंड लिमिट की वैल्यू ये है। अगर मैं बोलूँ कि लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू क्या होगी, तो लेफ्ट हैंड लिमिट की value f of zero minus, ध्यान से देखना भी, f of zero minus, limit x tends to zero minus f of x, okay, limit h tends to zero. अच्छा ये हो गया जीरो माइनस एच, देखना ध्यान से, जीरो माइनस एच, ये हो गया sine one minus zero minus h. अब देखो ध्यान से क्या बचा, अच्छा ये बचा sir limit h tends to zero, limit h tends to zero, ये बचा minus h sine minus one by h. अब साइन माइनस थीटा तो माइनस साइन थीटा होता है। फाइनली क्या बचा sir, limit h tends to zero बचा और h into sine one by h बचा। अच्छा दोनों सेम है, h sine one by h वो भी था और ये भी है, क्योंकि दो माइनस होने के कारण कैंसिल आउट हो गया। अब अगर आप पुट करोगे तो zero into this value sine infinite, ये आंसर will be zero. क्यों? क्योंकि साइन की वैल्यू फाइनाइट वैल्यू होती है आपके पास। तो लेफ्ट हैंड लिमिट भी जीरो आ रहा है, राइट हैंड लिमिट भी जीरो आ रहा है। इसका मतलब है इस फंक्शन का अगर आपको आंसर लिखना है आपके पास, इस फंक्शन का अगर आपको आंसर लिखना है, this one, ये limit x tends to zero x sine one by x, आप इसका कोई भी आंसर लिख सकते हो। लेफ्ट हैंड लिमिट लिखना है, राइट हैंड लिमिट लिखना है, because limit will exist, और आंसर will be कितना, जीरो इंटू कितना था, one by x is the minus one to one, answer will be zero. तो इस क्वेश्चन का आंसर जीरो था, इस क्वेश्चन का आंसर जीरो, this one, ये जीरो आंसर इस क्वेश्चन का। हम बहुत जल्दबाजी में रहते हैं, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट देखने के बाद हमारा बहुत मन करता कि लिमिट अगर एक्स नहीं होता तो answer limit does not exist होता, sine one by x is the limit does not exist. आपको ये क्लियर है? और पता है ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसलिए मैं डोमेन रेंज सब पढ़ाया आपको, अगर आपको याद होगा तो, किसी को लग भी रहा होगा, जो बहुत होशियार लोग होंगे उनको लग रहा होगा सर डोमेन रेंज का क्या करेंगे, अरे जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं यूज करूंगा, बोला ना मैं आपको, आप मेरे को फॉलो कर रहे हो तो फिर बहुत अच्छा होगा, अदरवाइज फिर आपकी चॉइस है। तो इसलिए लिमिट मतलब जब मैं डोमेन रेंज पढ़ाया वहां से यहाँ तक पहुंचा हूं, अभी मैं हर वो चीज यूज करूंगा जो मैं पढ़ा चुका हूं। तो range is minus one to one, अगर कोई मेरे से पूरा पढ़ा है तो उसके माइंड में क्लियर होगा, range is minus one to one, domain is real values, all real values, domain for the sine and cosine, yes, हाँ, तो रेंज माइनस वन टू वन है। तो इस टाइप का कंसेप्ट सबसे ज्यादा मैथ्स में यूज करते हैं आईआईटी के प्रोफेसर जब भी गेट का क्वेश्चन फ्रेम करते हैं। इसका मतलब है साइन और कोसाइन का जो रेंज होता है माइनस वन टू वन, ये सबसे फ्रिक्वेंटली यूज्ड पार्ट होता है कैलकुलस का। अब कहां कैसे यूज करेंगे उन पर डिपेंड करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास जो लोग बहुत जानते हैं वो लोग तो ऐसा सोचने लग जाते हैं कि अच्छा साइन वन बाई एक्स है, इसकी वैल्यू तो माइनस वन से वन के, क्योंकि साइन का कोई भी फंक्शन हो और एक्स मल्टीप्लाई है, एक्स क्या है मल्टीप्लाई आपके पास, और एक्स टेंड्स टू जीरो आपके पास लिख रहे हैं, एक्स टेंड्स टू जीरो, तो zero into any finite value answer will be zero. तो आप लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट नहीं बोल सकते। ओके, इसका मतलब तो सर आप ये बोलना चाह रहे हो, हाँ आंसर will be zero. इसका मतलब आप ये बोलना चाह रहे हो कि अगर क्वेश्चन ऐसा भी होता limit x tends to zero x cos one by x होता तो, तो भी x cos one by x होता तो भी limit x tends to zero zero into this the cos one by x, cos की वैल्यू यार is the range is minus one to one, तो zero into any finite value is always zero. Yes, इसका आंसर भी जीरो होता है। ये एग्जाम का पार्ट नहीं है, लेकिन ये भी आ सकता है ना, कॉस वन बाई एक्स भी आ सकता है, एक्स के साथ मल्टीप्लाई होकर, आंसर इज जीरो। एक्स हटा दो, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, वहां से एक्स हटा दो, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। तो बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको। अच्छा, प्रॉपर्टीज आप लिमिट लिखा है, इसमें कुछ इशू नहीं होता है क्योंकि बहुत नॉर्मल सी बात है कि प्रॉपर्टीज आपके पास क्या क्या होती है, लिमिट से रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज होती है कि यार लिमिट में आपके पास क्या, अगर मैं एक्सटेंस टू ये कर रहा हूँ और दो फंक्शंस को ऐड कर रहा हूँ तो मैं अलग अलग भी लिख सकता हूँ। The algebraic rule, law of addition is very simple. Law of subtraction, दो फंक्शन को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, लिमिट लगा रहा हूँ, अलग अलग लिमिट लगा के भी सब्ट्रैक्ट कर सकता हूँ। लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन, दो फंक्शन को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ये ये काम की चीज है, दो तो बहुत ही सिंपल है, ये काम की थोड़ी सी चीज है कि दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं और एक्स टेंड्स टू ए है, मैं दोनों को अलग अलग लिमिट में लिख सकता हूँ।
दोनों को अलग अलग लिमिट में लिख सकता हूँ। F of x x tends to a, g of x x tends to a, is very very good thing multiplication. अगर मैं बोलूं लॉ ऑफ डिवीजन है तो एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स और एक्स टेंड्स टू में दोनों को अलग अलग डिवाइड कर सकता हूँ। बस ध्यान रखना कि ये वैल्यू जीरो ना हो जाए, कि limit x tends to zero g of x not equal to zero. अगर ये वैल्यू जीरो हो रही है तब आप ऐसा नहीं कर सकते, नहीं तो फिर तो ये वैल्यू जीरो होगी तो फिर वन बाई जीरो। तो ध्यान रखिए इस बात का, नहीं तो डिवीजन रूल भी आराम से अप्लाई कर सकते हैं। लॉ ऑफ पावर क्या होता है, x tends to a f of x में आप एक्स टेंड्स टू ए कर रहे हो और उसका पावर एन है। आप चाहो तो, आप चाहो तो ये देखो x tends to a function का पावर है और एक्स टेंड्स टू ए बाहर है, ये फंक्शन का पावर है। आप चाहो तो इस एक्स ऑफ ए को पुट करके फंक्शन का पावर एन कर सकते हो। ये this one is good concept. मतलब आपको पहले पावर करने के बाद लिमिट नहीं पुट करना है। एक्चुअली बोला तो यही गया था, लेकिन मैं बोल रहा हूँ लिमिट पुट करके पावर कर दिया। It's good concept, जब यूज करते तब समझ आता है। ये रूट लॉ है, इसका मतलब है x tends to a root law है, x tends to a put कर दिए, देखो रूट वहीं पे है, देखो एक्स टेंड्स टू ए है आपके पास और एफ ऑफ एक्स आ गया। This one is very basic. Special limit क्या है कि अगर मैं एक्स टेंड्स टू ए बोल रहा हूँ और सी आंसर सी आ गया, क्योंकि ये जो वैल्यू है कांस्टेंट वैल्यू है। अब ए पुट करो बी पुट करो, जब यहाँ पे एक्स है ही नहीं तो सी आंसर आएगा। अब यहाँ पे एक्स ही है और एक्स ही पुट कर रहे हो और एक्स ही है तो स्ट्रेट लाइन हो गया, एक्स ही है और एक्स टेंड्स टू ए ही पुट कर रहे हैं तो फिर तो ए ही आ जाएगा। एक्स की पावर एन है, अब आप एक्स ही पुट कर रहे हो तो पता है आपके पास क्या आ जाएगा, ए की पावर एन आ जाएगा। डायरेक्ट आप पुट कर सकते हो, क्योंकि पता है ये फंक्शन जो है ये एक्स, ये एक्स की पावर एन, ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, ये पैराबोला है, ये स्ट्रेट लाइन है। अगर एन की वैल्यू टू पुट कर दूं तो ये आपके पास कंटिन्यूअस फंक्शन है, पुट कर लो। ये आपके पास है एक्स टेंड्स टू ए और ये अंडर रूट आपके पास ये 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 भी कंटिन्यूअस फंक्शन होगा तो एक्स टेंड्स टू ए, सब कंटिन्यूअस फंक्शन है इसलिए ऐसा पुट कर दे रहे, स्पेशल केस बोल दे रहे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। इतना भी पहले लेक्चर में मैं इतनी चीज को कवर किया, ये सब बातें हम करते रहेंगे, लेकिन ये ये सब कंटिन्यूअस फंक्शन है, इसलिए इसलिए शुरू के कैलकुलस का lecture one, lecture two, lecture three अगर आप देखोगे तो आपको फंक्शंस के बारे में आइडिया होगा, डोमेन के बारे में आइडिया होगा, रेंज के बारे में आइडिया होगा, आपके पास सोच एक अच्छी आएगी। और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा वो सब फंक्शन आते जाएंगे बार बार, कभी किसी क्वेश्चन में आएगा, किसी कंसेप्ट में आएगा, आएगा जरूर, आएगा जरूर। तो ये ओवरऑल मैं आपको लिमिट के बारे में बात किया कि लिमिट पढ़ते समय में हमको इतना क्लियर होता है। आप आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको सच में समझ आया ना कि एक फंक्शनल वैल्यू और लिमिट में क्या डिफरेंस है। इसका मतलब है कि लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट के केस में भी फंक्शनल वैल्यू हो सकता है, यस। और अगर कोई फंक्शनल वैल्यू अगर निकालना है डिसकंटिन्यूटी पॉइंट पे तो मिस्टर गिब्स जो फेनोमिना दिए थे उसके अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं, यस। और लिमिट एग्जिस्ट करने के लिए जरूरी है कि आपका lower limit, left hand limit और राइट हैंड लिमिट की वैल्यू बराबर हो, तभी लिमिट एग्जिस्ट करता है, तो नहीं करता। और जो फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं उसमें डर ही नहीं होता, क्यों? क्योंकि उसमें सब कुछ सेम होता है जो फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं।
उसमें डरने की बात नहीं है। और जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होते हैं और अगर उस पॉइंट पे मेरे को लिमिट निकालना है तो फिर मैं नहीं निकाल सकता, क्योंकि तो एब्रप्टली चेंज हो गई वैल्यू। वन बाई एक्स की वैल्यू आपको पता है एक्स इक्वल टू जीरो पे, राइट में जाओगे तो इन्फानाइट, लेफ्ट में जाओगे तो माइनस इन्फानाइट, कहाँ वैल्यू आ पाया? नहीं आ पाया, नहीं नहीं आ पाया वैल्यू। ओके ठीक है, तो बहुत सारी बातें हैं, इतनी बातें मैं की है आपको, और मेरे को लगता है कि इंट्रोडक्शन के लिए इतनी बातें क्लियर है। अब जब मैं क्वेश्चन एल हॉस्पिटल रूल और ये सब बातें करूंगा तब करेंगे, मैथमेटिकल बातें करने में कुछ नहीं रखा है, बट बेसिक कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब जब आपको इतना अच्छा बता दिया तो जब मैं कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी भी बताऊंगा तो भी इजीली कवर कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास सोच क्रिएट हो रही है, चाहे वो कंटिन्यूटी की बात करना हो चाहे डिफरेंशिएबिलिटी की बात करना हो। जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा तो मेरे पास एक अच्छी सोच के साथ पूरी पूरा दायरा कवर होगा। आपको ये भी समझ आ गया कि अच्छा सर ऑसिलेटरी नेचर क्या होता है जब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता है। ओके, आपको ये भी समझ आ गया कि sine x sine x sine one by x के साथ एक्स मल्टीप्लाई और एक्स टेंड्स टू जीरो है, तब sir answer will be zero. आपको सब बातें क्लियर होगी आज की क्लास की। ठीक है, चलो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसा लगा, लिमिट के बारे में आप इतना अच्छा आइडिया पहले से रखते थे या फिर आपको कुछ जानने को मिला कुछ नया, या सच में आपको पहले से आता था? आता था कोई सुनी, आप लिख भी सकते हो कि आता था सर, और अगर नहीं आता तो जरूर बताइएगा, मेरे को पता तो चले कि आपको सच में कितना आता है। ठीक है, okay, thank you very much.